सनेशा यहां से जाते रहते हैं आप लोगों को मेरा प्यार अधाब अर्श पहुंचे आज सुकरवार है तो हम आपको बतार चाहूंगा कि हमारा देश के अकबार तरह तरह के खबर छापी हुए हैं जैसे आप जानते हैं कि अभी तक ये टेव के हमारे देश में हमारे जो उसियान है जो कहते हैं कि किस्ट फलाक्तर सुरी नान के किस्ट फलाक्तर पर अभी तक टेव के बारे में यानि खोजबिन हो रहा है पता चला कि पाँच्वा जगहां फैफ द ओनी फैल्ट अब जी ब फैस्ट पाँच्वी तस फैफ द जगहां मिल चुका है वैफ ओनी फैल्ड अब सी सुरी नाम के जो हिसा में जिरता है अपाशी आफ तोतल ये हम लो कुस्ट नेसा जिया है बहाई जी ब्लोग 58 में ये सब तेल मिला है लो काइट है कि बूर्पत लिफ्ट अब 725 मेटर वातर दीपte 10 ओस्टन फाम दी एर्दर ओनी फैल्डन दी फोर खिया सेट उन देट दोस पांचवा जगहां पर तेल बिला है ना फैफ ओनी फैल्डन एक मतलब ये है कि जब एक मतलब यहाँ तेल सरकार सुरू करेगा वहां से तेल निकालने के लिए तो समझ जाओ कि सुरी नाम का एकोनोमी सुधर सकता है लेकिन अभी कुछ बरस लगेगा दो तीन चार बरस लगेगा मसीन लाते हुए बैठाटा हुआ ये सब काम जो शुरू होगा तो साइट त्वी दोईजन सैसन त्वेंटेक सीफनन त्वेंटेक या फ्याइफन त्वेंटेक भी हो सकता है ना यहाँ पर शुरू हो जाएगा तेल निकालने के लिए रीवा समुंदर से तो यह सही बात है कि जब ठेल होने लगा निकलेगा तो देश का रहन सहंग भी बदल जाएगा जनता को बतलब की फोर्जीनिंग और ठीक रहेगा ना और साइट भी आपके बाई बच्चों वहाँ काम करने लगेगा तो मतलब यह है कि देश सुधर जाएगा क्योंकि टेल के मामला जोसे हमनों जानते हैं बहुत साल पहले स्कूलों के जमाना से तो तेल स्रीफ आजिया आजिया में फिनिस्वेला में कहिए या उदर दूर दूर के बाट है जहां तेल लोग याने पाते थे निकालते थे जमीन से ओली फैल जहां था ना फिर उसके बाद सरनामी मिला तो धेले धेले अब दिखो गया ना में वही से फिनिस्वेला में था पहले और अब हमारे किस्ट जो है रीबा है वहां बहुत तेल के बारें जीकिर हुआ है फैइफ ओनी फैल दन तो जब यह तेल अगया नंच निकलने लगा है वहां पर लो छोटा छोटा तमाखू लगाते हैं लेकिन जब हमारे देश में भईया तेल मिकलने लगेगा हर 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 बारीर तब तो देखी जाकीत मान लोग यहां सीगाला कितने मोटा मोटा लोग खीचत है तो अभे इतना दूर तक बात नहीं है सरनाम के जंता बजार खुल चुका है मारक बसुकर्ष कल से सेंट्राल मारक में जा करके तरकारी वगारा खरीच सकते हैं बजार कुछ दिनों से बंद रहा यह आप जानते हैं भाई जी तो कुछ दिनों से बजार बंद था कुफित नहीं है कि इनके वजा से अब धीरे धीरे बजार खुल दिया गया है अब आप जा सकते हैं बजार में तरकारी खरीदने के लिए समान खरीदने के लिए घूमने के लिए कितने लोग तो घूमने के लिए जाया करते हैं ना ता भी जाये स्री नामे क्रीस एंड है क्रीस इन हरस्ट लग प्लान जो रखे रें एक कॉनसेप्ट जो पिश किया है एक फांग नेट के सिलसले में 2021-2030 के लिए तो उस fund net में या हैस्टर्ट प्लाइब में एबात है कि 25.5 मिलियर्ट एक्स्ट्रा पेर यार फोर शुशाल फंडेब तो अब पैसा के बात चीट भाई जी ये पैसा के मामला है हैस्टर्ट प्लाइब में क्रीसिस हैस्टर्ट प्लाइब में बात लिका है नाच्शनल आसंबली में इसके बारे में सिकिर होगा खुद क्यूर होगा फैसला होगा ना तो जन्ता के लिए सामन लीफिंग के लिए ट्वीड एज़न एइनम ट्वेंट ट्वीड एज़न द्रियम के तक के समय ये मतलब की पैसा लोग को मिलेगा फांगनेट के द्वारा भाई जी अचाने का पता चला की होलान का रखीरिंग को उतरना परा है आज जानते हैं वहाँ की जो प्रमी है फर्रित फर्रित आज फिक्स चला करके बैसिकल चला करके लगभव 15 मुनी तक वो डाम पर बैसिकल चलाते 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 पहुचाथ एक दम से जहाँ पलैसे जहाँ पर महरामी यहाँ राजा वगार रहता है राजा कूनिग तो वहाँ गैल है और अपना रखेरिंग रित द्री रखेरिंग यानि देमुशेनैर हो चुका है जाने राजा तो आप जाने हम लोग के कोनिंग जो है नेजलान का कोनिंग वो हम लोग के भाउजाई जो था बियात्रिक्स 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 ब तो हमारे एंट वेंट वेंट बैसिकल चला करके जाठ भाइए खरकर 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 अले यहां पर लोग इंपाला में जाठ है उग गारी जाठ भाई एसन गारी में कि कभी तु शपना ने दिख रहे हैं यहां कि मिनिस्तों लोग लेकिन रेट फिट लाइक जाठ है जाठ पर पुझे रिच कहा बोले जाइला को ने फिल लगे को निग लगे राज को उतारने के लिए रखेरें को उतारने के लिए ऐसे नजी से यहां तो यह तो होलांड के बात है बसाव में इस तरह कौर्थ हो करके अपना अपना पॉर्टफेयर कुनिंग के हवाले कर दिया तो आप जानने थे कि मार्ट महिंदा में यानि वारी फिबिवारी मार्ट में नहीं जबाद में चुनाव हो बाप ना तो फररिट है रिट है यानि उनका मिनिस्टर उनकी यो पर्टे वो तो खेल खेली से हो जाने पॉलिटिक का है कि इसे करी से बुले हम लोग के बड़ी दुख है कि हम लोग जनता को यहां दुख किये है दुख जिया है और कितने बंकृत हो चुका है जो काम नहीं कर पाया खास तोर पर करूना फिर इसके सिलसले में अब वो लोग को कोई के 20 जार कोई के 25 जार कोई के 30 इतना पैसा उन गरीब जनताओं को देगा जो बंकृत हो गया है तो वहां के जनता को देगा इसी कारण से जब यह लोग बेखा कि यह लोग गलत की है इन लोग एक बोले है तुष लाख अफैर है इसे रहा कुछ हम सुचला इसी कारण से फ़र्ट उतर गया है और उनका र इस वक्त देमुशनेर है लेकिन फिर भी पता चला कि हमारा देश का प्रीशिदेंट चंद्री का परसाथ संतों की फिबरीवारी में नई जमान पर जा रहा है अध्यमुशनेर रखेरिंग और वहां के जनताओं से बात करेगा तो यह मामला जो एलान हो चुका है पहले से जो बेश का प्रीशिदेंट चंद्री का परसाथ संतों की फिबरीवारी में होलान को जा रहा है देखो भाई जे तो यह हो लान के मामला था को रोना फीरिस के से उसरे में रखे ज़िए को तरना परा और हम यहां का देखिए लाए शुरी नाम का प्रसिदेट क्या कहए थ het aantrekken van het internationaal monetaire fonds IMF zal economisch herstel met zich mee moeten brengen dat is volgens president Chandrika Peslaas-Sentoki het verschil met IMF programma dat het kabinet Boutense Adin in 2016 had voorbereid de regering van toen wil de economie niet herstellen ze hebben zogenaamd een IMF agreement geteken ik noem dat een staatsoplichterij zijn harde woorden van president Sentoki monetaire fonds IMF جہاں per president Chandrika Peslaas-Sentoki جس سے orkhani satsi سے virg orkhani satsi سے bachet kunnen ween is het schere naam ja rachiering surinam تو hier koncept johen hier plan johen hier schere naam خub binaja है IMF के लिए यह IMF नहीं बना एक ज्याई नहीं रखेरिंग बना करके IMF के पास पेश किया ताकि वो खुद करें एक बात है और दूसरा बात जो 2016 में रखेरिंग बहुते से अध्रेश जन्ताओं के लिए IMF प्रोग्राम के बारे में जिकर किया था तो वो किया नहीं था कु लेकिन वो एक स्टाच अप लिखत रही था याने की सरकार जन्ता के साथ गड़ाई की है सरकार के सरकार वो पुराना सरकार जन्ता के साथ गड़ाई की है एक मुदातन स्टाच अप लिखत रही लिखो भाई जी का होए का नहोए है कि जो ये बनाया गया है मुने टेर फॉ आई-एम-फ के लिए ये सरनाम के कॉंसेप्ट है सरनाम में ये तयार किया है तो इसको आएम अगर शुकार कर दिया तो सरनाम के फाइदा होगा क्योंकि सरनाम के आज के रखेलिंग क्या कहता है कि कपिताल जो लोग पांसओ पचास मिल्यून कर जा दिया था 505.5 million American dollar नेखपिंट 520% रेंट के साथ ये पैसा यहां हो गए लापता है ये पैसा लापता है कहां खर्चा हुआ बपा सरकार कहता है आज के सरकार कि वो 550.000.000 पैसा लापता है जो नेखपिंट 520% बियाज के साथ ये पैसा लिया गया था रेंट के साथ बियाज रेंट समझें न और बुले यही एक बरकाव अब यह बात है चंदरी के पैसासन तो कि ने कहता है ये परस्खेब है भाई जे इनका आएमेफ और बहुत से के आएमेफ के बाहे में परनेंट में एक सभाग के शुरुआत हो चुका है सभाग सभाग असमली में उपमार फर्खादरिंग इस वर्खादरिंगे इन तरह के बारे में जिकिर होगा इनकोमा और जतने भाई है सब लोन है, इनकॉंस्तं है, अंसे बालास्टिंग ये सब बालास्टिंग के लिए कारवाजय शुरू हो चुका है पार्ल्लिमेंट में तो मिलेस सब फिनानसियन तरीका उनका तरिकत आप जानते हैं बड़ी ध्यान से बड़ी इज़ट से बड़ी सोच समझ करके वो समश्या पेश करता है और छे महिना तक जो देश चलाई से तो ये छे महिना इतनी धीरा रूप में चलाई से कि कोई जान न पाई है कि कैसे आउफी भरान है कैसे ये पैंशून भराता गया है कैसे अमतनार के पैसा भराते गई है और हल एक कर्जा भराते जा रहा है तो ये मिनिस्टर अपना ताकत दिखा चुका है कि पाच्छे महिना के भीतर में इन हैं इजच से लोग को बुकाना चाहिए क्योंकि मिनिस्टर कोशिश किया और जन्ता को पोरा सहाईता मिनर दगा है कहिए इस काबिनेट का बहुत चौकफ वाला मिनिस्टर है लोग कहते हैं इस अपन से लोग कहते हैं इस वाक्त न तो इन्हें हम लोग बहुत शुकूरिया दख करते हैं कि धीरे रूप में काम करें और ठीप रूप में काम करें ताके जंता हर एक मुसीमत से बच सकें तो बलास्टें के करोबार हो रहा है देश को आगे बलाने के लिए और देश के खर्चा बहुत हो चुका जादा ये खर्चा आदा करने के लिए बलास्टें के बहुत जरूरी है हाँ भाई जी हाँ अलेकन एक प्रकार के सरी साता है पैन अमेरिकन पाहो का दियत तो बोले भाई या लोग आप लोग बड़ी हुसियार से जिन्दगी करो भाई जी क्योंकि दो हजार एकईस 2028 जो वेल इस फिल एकर के नंजान 2020 बले देस में बहुत मुसीबट आ सकता है दफारियंट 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 दवारी कोफिद नहीं खंटी बरासित में आ गया है हम लोग को बली हुसियार से अब बिचार करना चाहिए पाहो का दिरेक्टिर ने कहा भाईयाजे इसे ना सचियो क्योंकि ये फारियंट एंगलांट ने ठा ये कैसे एंगलांट से ब्राजील आ गया है ब्राजील से कनादा, शीवी, एकवाडॉर, जमाइका, मेक्सिको, पेरू, पेएस प्यारे भाईयों ये तमासा तुगे का की इस फारियंट जो एंगलांट में शुरुआत हुआ, ये फारियंट आगे इस ब्राजील में अरे ब्राजील हम लोग के कितना दूर है, हम लोग के पलोस में है कभी कभी बैटर जांत में लोग सर्णाम के बारे में पूश पाश करने लगता का कि कहां है सर्णाम, सहित अमेरिका में भईया, सहित अमेरिका, कहां पर, आप जानत हो कोई कि सहित अमेरिका में हाँ हाँ हम चानी एक आदमी के वो ब्राजियन में रहता है वो का नाम का है पेले हाँ और यह तो पेले के परोसिया हमें ली न है हाँ पेले के परोसिया हमें है ली ओ अच्छा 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 वाँ पेले के परोसिया हो हां, بنازیل Maye Maori पेले रहता है वही बगल में हम रहते हैं तो ऐसे संग जानते है तो भाई जे बनازیل से संग आने के कितना समय लगेगा खरेंसे पते सब कुछ है बाप प्यारे भाईयों देखो आप तो जानते हैं कि हम लोग की देच में दॉक्तर के बड़ी जरूरी पर गया है इस वक्त कोफित नहीं खंकीन सरनाम में सबरो देखो भी बताएंगे कितना कैस होते हैं रोजाना 24 घंटे के भीटर में लेकिन इतना बात होते हुए कुबांस आर्टसन को जो सरनाम से चला गया है इन्हें वापस नहीं लाए गया है ये काम कर सकते हैं जिस तरह से इस वक्त काम हो रहा है मुझे बहुत दुख के साथ बताना पढ़ेगा भाई ये कि 24 घंटे के भीटर जो अंदर सुक हुआ है काका तो चौंप हुझे है रोजाना यहां बश्मेच होता है देस्ट में रोजाना नया लोग 24 घंटे के भीटर में 35 तक लोग ये हुआ है नया लोग 35 घंटा के भीटर में ये कॉंट्रोल करते हुए 35 तक लोग टेस्ट किया गया है हौनदत नहीं खनंद तक कि मृट्टी हो चुकी है कुरोना फिर इसके जवारा हौनदत नहीं खनंद तक भाई जी इस वक्त सेशन सेफन तक लोग जिक्र है इसमें दिखभाल होता है बागी लोग करांटेन में हैं इंटेसिव के में 13 लोग है और 149 लोग के मृट्टी हुई है हर एक दिन परिवार जो परिवार भी शड़ गया है उन सब परिवार के हम लोग सोख समेदना प्रसुत करते हैं भाई जी दुख के ये बात है प्यारे प्यारे लोग जनता हमारे सभी लोग यहां तक आवाज जा रहा है देखियो बात ऐसे है कि एक आदमी एक मिलीटर रटनी काई लोग को कुछ लोग ने अगवा किया था कोशिश किया था इस मामला में नाम लिया गया है एक औरत के जो शिरी नाम का एक उचा जबह को बैठी हुई थी बात करने जा रहा हूँ डानियल फैरा के सिलसिले में डिरेक्टराद नाशनल फैरखे डियनफे का जो डिरेक्टर थी ओकर नाम लिया गया है डानियल फैरा ठे व Communist का जबहा है और नाम और र Muchका लंप ऑ्रिए वहाँ रहा है का taraf ने का जो ऑिसारी प्रश जूए टहा है का ज days का झाड़ंग वद्साफराद्यंगी के आफद्स तना उपईसन बाद छाता है मारी से उपवार मिनिस्टेरी ये मुकदमा अब जद के सामने आने वाला है भाई जी सम्झेजा रेक्टर कमेसारस ना बवा को पुश पाश करने लगा है इस मुकदमा के बारे में अब एक उदिल पहले मिनिस्टर और फिसर प्रेसिदेंट रोन ब्रिंस्टर ने कहा कि दो बड़ा जगहा इस वक्त वहाँ नया लोग को बैठाय जाएगी आपके जानते हैं वो सिपाही के अगवाकार जो है और ये दी अन्फेटा अगवाकार ये दोनों को याने नया लोग बैठाय जाएगा प्यारे प्यारे जंता लोग डाउन ओफर ट्रीडर्स है सुनिये तमासा यहाँ एक लोग डाउन ओफर ट्रीडर बुद के सबेरे क्वार्ट ओफर तौालफ एक तेले कम्मिनिकाशी मस्ट को मारिज धका अब दे हुख़ान मवाका बो एन फरलेंड माखेंता वेक के कोने पर तो यह सब रात्री के समय होता रहता है भाई जी जब लोग डौन है सबके घरी रहना चाहिए तो यह लोग ने गारी उरा करके लिखो जा रहा है यह मखेंता फरलेंड मखेंता वेक एन कौम अप दे ती करेंशिंग मेद मवाका बो एक और है विल्द अन रेक्स बोख माकन अं इन रिख्टिंग वन महमद रशीद पीर खान वेक्ट खान बस मारी से पालू खड़ गए है तंदल भाईया बस्ति जर्वा घर उतों से निकला के बाहर भगा और पहले जनता उन्हें निकालने के कोशिश किया अपने से निकला है बुलीची आया है ना और यह मामला अब सिपाही उन्द सुख कर रहा है एक आदमी जो बार बार जज़ के सामने आता है रोमियोग गई रोमिय दो चोर लॉंडा है मकान उखार करके चोरी करता है लोट मार करता हमेशा इसे कारण से रहते हमोरिन डैला के सामने रोमियोग गई खड़ा है इह तीसरा दर्द फोनस यारे घंक मार लिया हाथावरी ना मार लिया हाथावरी और अफिची पाईस्टीसी में रहा फांदेख ऐस्त जेफ मांदन उन्पुरवादले सेल स्ट्राप लेकिन आपके जानते भाए जेफ मांदन मारी सेल एकड़म से सांतो बोमा सांतो बोमा कर भाईया समझे ना एक जबज़श्ट चोरी हुआ है के क्वाटर व्यक में एक बकरेई में बकरेई ने टीन क्रीमिनेलन हर शर्ष ये लोग ने अर्मेजसस दो अर्मेजस को जबज़श्ट पकरदिया ना बकरेई के बात है जहिसे बकरेई को खोला गया बस सब लोग को यह गिरफ तरिया यह दोने दाकुने यह तीन दाकुने बस पैसा लेकर के वहाँ से भाग दया है बाकराई में क्वाटा में तो चलेंगे भाई जी मेंदर का पुलीची ये क्रिशन को गिरुफ्तार किया है मेंदर का पुलीची ये कुछ समान्चोरी किया था जीसे वासबक घर में घुष करके भीफ़ों में देख लिया भीफ़ों देखे घबर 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 कुछ हो था फ्ली रिंगवा में फ्ली रेल में कोई चलत है बस ये बाहर का खुछ बाहर और किया भीफ़ों ते देखे बाहर अगनी भी खड़ा है तो एक समर में आ गया कि चोर घुषा घर में प्यारे प्यारे भायों ये तो नालीश किया गया और अब का हम बताई तो हैं ना यारी इखा देख्यों दार्बाई से इंग वस्बाकन त्वालेट पॉटन काबल्स और जेकरें कास्ट अंडरेस प्यूडन क्योंकि एकनार जो है पांट के वो बहुत अलात में रहता है पराशी में घास जमाल खो भाई जब अहां परोशिया में ये घर देखे कि भरबर भरबर घरवा में होए तब बेफरों ताके देखे कि पराशी में लोग खड़ा है घर में समझे ना तो इसी कारण से समझ ये सिपाही पहुँचा है और ये सब लोग को गिरफ़तार कर दिया है पुलिट सी मेंडर अरस्टेट डिफ ओके है ये क्रिशन वाब हो है क्रिशन देको बहुत गर्बर बाते का की एक अठारा साल के लोंगा जो ऐसी और इसी चोरी सपाधी करता था बज्जाती कर रहे थे उन्हें वेफ्ट दोरखां सेंट्रें उपा दूली में लाकर के बंद किया गया था अठारा साल के लोंगा को दूली में उपा दूली ये मिपात मिपात जब देखी इस ग्यारा बजल है सबीरे और आसपास में कोई नहीं है बस वहां से ये भाग देआ है भाग देआ भाईया जांग बड़बरजात है वलिट इनका पीछा कर रहा है अभी पतानी के लोंगा कहा जाकर के छुपा है इनका तलास जारी है लोंगा वहां से भाग गया है समझे नहीं अईसे इसे बात है भाईया जे और हम कहां बताई अगबार ने तेही सब बात ज़्यादा लीखत है दिखिए कहीं खोनी के बारे बात है मोर्दोनार के बारे में कहीं चोर के बारे में और यहां देखो उफ़मा मिनस्टेरी ये सब कोशिश किया लेंडन खे को यहां तीर आदमी के नाम लिया गया है मरेनो फान हालन 27 सेफिल मार्ट को लावा खवित में इनका कोई हत्या की है मरेनो फान हालन सेफिल फान हालन को लावा खवित में इनका हत्या हुआ इसमें लेंदनखे गिरफ़तार हुआ था लेंदनखे प्यारे जन्ता उसी लाज के आसपास में लेंदनखे मौजूद था इनका गिरफ़तारी हुआ लेकिन जब सबूत ना हो सका कि यही उनका हत्या की तो इनका कल रेफ़तार ने लेंदनखे को रिहाइब कर दिया है छोड़ दिया है कि कि अगे चल करके मुझे फिर पता चला कि एक अ मोटरगारी लग बोलते समय अग्वाटा व्यक् ने अग्वाटा व्यक् ने एरती स्थेश मास में धक्क घक्का मार दिया भाईजी समझे न духов दे विख्या है favourite यहां देख्या मारे से ज़र गया है और शफियों से पूछा एक काहे पैशा बोले कोई एक करिया गारी हमें पीशा कर रहा था बतब जतने स्नल है चला है उतने जोर वह हम गीशे बस मिश्टेज से कॉंट्रोल छुटा अव मार इस इलक्षिस मास्क में एक लाउंडा जिसके नाव एस वाउदो सुनिये का का इस वाउदो एस वाउदो एक नूफेंबर को अपने बाप और बाप है तक तक यार के सुनिये का है उगला गटाई में छूरी भूख दिया भाईजी तक यार के पादर इन से हल्स गस्तोकन रेख्टर लीडिया राफन बेरक के सामने खड़ा है जा अफिशियर तो मानी से जस मांदन वर्वाद्र लग तो रेख्टर बहुत सो बिचान नकरी से आफ्टिन मांदन से जस्तरा आफ्टिन मांदन पता चला की ये एक द्रुक्ष वाला लुंडा है द्रुक्ष वगएरा खीशते हैं और बगपा के गटाई में छूरी भूख दिया हराम खोरने तो आप चलेंगे भाई जेश के तमाम जंतां जो लोग छूना में भाग लिये हैं छूना में भाग लिया वो लोग ने बहुत से लोगके काम किया पर हमारी मुव में और ये काम करते हुए छूना के बाद अब ये को तंखा मिलना चाहिए था हम बात करने जा रहा हूं फरकीश इस पैस्टोनेल कोई पूर्टोर्ष के बारे में रुजाना ये लोगने आवास को ठाए हैं कि हम लोग कि पैसा कम मिली भाउजी मौशी पैस्वा कम मिली काका पैस्वा कम मिली श्री नाम का मिनिस्टर कमिसरियाद पारमाल बो नोर्टोर्ष को पांच सो हज़ार पैसा भेज दिया कॉल्पर्टोर्ष को पैसा देने के लिए क्योंकि ज़्यादा लोग से ज़्यादा के बंक रेकने नहीं था इसलिए नगट पैसा कमिसरियाद के लिए भेज दिया गया जहां कॉमिसारस रिकार्डो भोला जी है कि एक काकी एक पैस्वा तो गई वहां कि पैस्वा चाहिए एक बताव करें के विश्य को जिक्चनाव के समय काम किया है बाक भाई दिका रात्री के समय छोर लोग भुसा कंतोर में कुले सरियाद जहां पर कुलैस रहा छोर लोग ये कुलैस उखार करके मौसा ये पांसो हज़ार पैसा छोरी करके भाग गया है लेकिन पाद दिए सवेरे पता चला और कामरा बेलजन पर देखा गया दो आदमी कईसे कुलैस को खार रहा है और खुशी के बात ये है कि दोनों का सूरत दखाता है के है 24 घंटे के अंदर में दो लोग को गिरफ्तारी हो चुका है कुनिसाज बोला के कहना है कि ये पैसा मंगर के सवेरे बंग से निकाल करके शाम को ये फरपक किया और सवेरे ये पैसा चोरी हो वेया है ये चोर लोगर प्लैनिंग से काम किया है प्लैनिंग से बप्पा क्योंकि हमारा देश में जो प्लैनिंग से काम होता तक ये चोर लोग सिर्फ करता है चोर लोग अरे आप तो देखिए कि हमारा देश के बंग के पैसा के इसे निकल गया है वो प्लैनिंग के दुआरा हुआ है प्रैनिंग के दुआरा हुआ काकी अई ये पाइशा पांसो हजार थोरे घंटे के भीटर में कलर इसे उखार करके और जाख वोने चला गया है मतलग यही है कि अब बात अनुसुक होना चाहिए कि पाइशवा कहा है कहा है भईया अब आगे चल करके आगे बात होगा चोर लोगन बहुत ज़्यादा चोर है भपा बहुत चोर देश में मौसी एक तो चोर है ये है आशकर लोगने मौन काप निशकाप लगा करके चला थे पता नहीं कि वो के है भईया हाजी है के भईया जी कौँ के है ये चोर के समझ में नहीं आता है तो ये मौंद का पने इसका लगाना चाहिए करोना फिरस के लिए लेकिन एक बहाना हो चुका है जाखुँओ लोग ने मौंद ने इसका पहिं करके भूंते रहते हैं एक बात है लकिए अखिया से अखिया से पता चल ला चोट्वा की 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 चाख चोट्वा की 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 चोट्वा हाँ 6 पर्सोनें इन वर्सेकर इग इस ताल जॉंट ओपराक्शी पुलिटी रेग्यो वेस्ट रशेश वन कॉर्समुचिश रुनाव कुछे समस्या अन्यसुकिया 5 जानी भारी को कलारा सुलैस कलारा सुलैस वहाँ सी पाहिं ने पाकर के देख रहा कि क्या क्या हो रहा है 5 पर्दाख्टन को वहाँ देफ्टार किया जो मैंसन स्मॉकल करता था देखान मैंसन स्मॉकल पर्दाख्ट वर्दे आँगोड़न एफ बूट एफ बूट जिसमे 75 पेका के बैटन वोग मोटर भी था जैस यानिवारी एफ बूट वान है बैटनेक मुदाल दी एर्खंस अब दो कॉरान तेजिए फिर वास परिश्खोणन ए बसलाखनोवन प्यारे भाईयों यही सब बूट है ना यही सब बूट भाईजे जन्तवा को चुपे चुपे गयाना से इस मौकल पर किलाता है यह मौकदमा आगे अंदे सुक कर रहा है यानि कि यह सब बूट क्यों जंगल ने चुपा है क्यों जंगल ने चुपा 75 पे का 300 पे का बैटन बूट मोटोर हैं तयार और फिर तक पे का बैटन बूट मोटोर यह सब बसलाख में दिया गया यह सब जंगल में छुपा था जहां से यह लोग ने जंदा को स्मौकल करता था दिलक्तार हो गया है आईसन आईसन तमासा भाईया जी हमारे ही देस में मौसा हमारे ही देस्वा के बात हम करी ला हम सुरी नाम का मिनिस्टर फाफ फिनांसियन जंदा से निवेजन की कि यह जंदा खास किरके जो लोग के दुकान बगएरा है बद्रेव बगएरा कि सौदा 20% सस्तन भीचो 20% सस्तन भीचके दो कौंबे मारेट फर लाख प्रेजन बासस खुदरेन में 20% दिरेक्सिलेट राजन राम सुदीट बोले जब मिनिस्टर अखे अखे वरसी पर फिनांसियर और प्रेमी जब यह इंपर्टेर्स लेक्से गुजारिस की कि बासस खुदरेन को 20% कमती करके बेचो तो बोले हम लोग अभी सुरू कर दिये है कौंबे मारेट फर लाख प्रेजन बासस खुदरेन में 20% देखे कौंबे मारेक का एक आठ परेज समा को बताने जा रहा हूँ सौट एन किलो क्राम पहले था फिर फैफ तक अफिर है सौटरेन जोने क्नलों मुड आठ ली 23 अभी सुरू छा-छार, 23 अभी सुरू став एक करके बोले हाँ बज़ूट हाँ ये तो जरूली हमोलोकी जरूली है जो पहले था बज़ूट, बज़ूट तो आले "'30 अप क्नलों' हो गया है, ब्रुइन बोन, 14.50, अब 13, कोफी, गो, 2000, खेयर, ऐसे कुछ है, नेस काफे, 150 था, अब 128, तो यही सब बात रहा आपको बताने के लिए, भाईजे, यही से तमाते सर्देन, मौर्यों, 12.50, 11 कर दिया है, 11, बुइन सुके 69, नेसा, और मेलक फोल 1 लीटर, 22.50, 21.00, मतलब की, कोंबे मारत अपना काम सुरू कर्दिया, कोंबे मारत अपना काम सुरू कर्दिया, भाईजे, एकलं रखेने कहा, 20% कोंबे मारत हमना गोरब, तुराद उतारदेश, उतारदेश भाईजे, अब हमागे चल करके, प्यारे जंता, प्यारे लोग, हमारा से नाम के लोग, एक पॉलिटिक पार्टेई, बहुत जमाना से, इनका नाम अभी सीकिर है, ये कई मतबार खेरिंग भी बनाया है बड़े बले लोग के साथ, हाँ पेई पेई के बारे में, हाँ पेई पेई, में कुछ लोग है, इस पार्टेई को फिर से, अबाद करने वाला है, खड़ा करने वाला है, यहां अगबार ने शिकिर की है, कि वो लोग जे कितने पार्टेई से बात्चित कर चुका है, और इस वक्त, मेंस्टर हा मतोरी और एर हरपाल, ये दोनों लोग से बात्चित करने लगा है, मेंसर हा मतोरी और एर हरपाल, हा पेई पेई को जिन्दा रखना चाते दोबारा, द्रिये से इफ अदक में इसका स्टाफना हुआ, आपते जानते जैपरशाद सोहन सिंग, रोभी सोहन सिंग के पिता के दोबारा, हारी किसु सिंग फिर आया, पन्यालाग पर मेसर भी आया, आईशे करके शौशेंदोरी भी आया, हर निवडे हापी पेई, और ये हापी पेई अजादी के बात तक भी जिन्दा रहा, तो अब ये हापी पेई, चुना में भाग लिया, लेकिन सेचर नहीं हासिल की है, तो मतावली, मेसर हाव मतावली, और हर पाओ जी, ये लोग इस परतेई को अब फिर जिन्दा करना चाहते हैं, और इस परतेई, जिस दा हापी पेई, तो इसके बारे में बात चिब भी होने लगा है, एक काके, ऐसे इसे करके बहुत से बात रहा बोलने के लिए, कुरोना फिर इसके बारे हम बात कर चुक ले हैं, से अलो, कुलेक्टिफ फंड, लेट बॉंदन से अलो, रखेविंग से बात्चित करना चाहते हैं, भाई याजे, मिनस्टर ने कहा, कि यानिवारी में, कोई लोग बॉंदन नहीं आएगा, क्योंकि बॉंद से पहले वो बात्चित कर रहा है, अनेक एक प्रकार के चीज़ बात है, भाई ये आप तो जानत है, असंबलेई में बड़ी हीचा तानी हो रहा है, इधर के बात उधर, उधर के बात उधर, और इसे भी एक बात रहा हम आपको बता जीला, तो राजा ने बिर्वल से कहा था, गाउं गाउं में, देखके, जब बात देखी से, लेकिन राजा ने उन्हें अब्द्रक गिया था, बिर्वल के बिर्वल, एक काम करिये, वहाँ पन हमारे तरफ से तनी सवाल करियो, कि मालिक ने प्रभू ने गढ़ा के पूछी क्यों दिया है, बिर्वल गई से भाईया गाउं में, उनका सवाल उठा है, कि भाईया लोग, राजा के तरसे अनमस्कार, राजा के तरसे सलाम, राजा ने सवाल की है, आप नो निफाफा में लीख करके भेज दियो, कि प्रभू ने गढ़ा के पूछ क्यों दिया है, पूछी, पूछी, अगर आप सही जबाब देंगे, तो आपको असमली के कुर्शी मिलेगा, जो सही जबाब देगा, उन्हें राजा ने वदा दिया है, कि आपको कुर्शी देगा असमली के लिए, एक हक्ते बाद हम भी लाएंगे, समली फाफा, तयार रखियो, तो देखो, पहले जमाना में मौशी, ऐसे होता था, इस तरीका से होता था, न, और कितने चीज, आज हम लों लेकर के, वो जमाना के चीज, अभी तक हम लों लेकर के चलते हैं, न काकी, और ऐसे ऐसे कितनी सवाल था, लेकिन आने वाले दिनों में, हम इन तमान सवाल के, अंत्रोप आप तक पहुचाएंगे, क्योंकि, वही तो आप इंतजार कर रहे हैं न, कि इनका अंत्रोप क्या है, मुझे बहुत कुछ कहना था काकी, लेकिन, निजरी जाना परेगा, क्योंकि लॉक्डाउन है, लॉक्डाउन के सिल्सले से, मैं बहुत रात तक, आपके सेवा में यहां न रह पाऊंगा, अच्छा से रहियो, प्रेम से रहियो, घरे जर रहियो, तो मुझे लटाल लटा करके न रहियो, हस के रहियो, प्यार से बात करो लोग से, ना, क्योंकि जिन्दगी बहुत छोटा हुब इदा, मैं जा रहा हूं, इशालला, मौका रहेगा, तो हम आपसे फिल मुलाकात करेंगे, अच्छा से रहियो, अपने आप पर ख्याल कीजो, और, करोणा फिर इस से दूर रखिये, रिंग वेख नोर्थ नमर 116 से लड़के मोती, सोख के साथ सूचना दे रहे हुए, कि बुद या निवारी की तेरा तारिख को 74 साओ के उमर में, लिलियन, सोहावन, रिक, सीला, अनिता, रमेश, इंद्रानी और क्रिस्नादत मोती, इन सभी की मा, दमात और पतों के सास, सभी लड़कों के आजी, नानी, पराजी और परनानी, स्वर्गे, उपराज, मोती के पतनी, रिंग वैख नमर 176 के रिने वाली, विध्वालीस, सुर्जू मती, मोती, सेवपलतन की मृत्यू हुई है, अपने जीवन में सेंट्राल मारत नीचे में बेश्ती थी, अर्थी कबर कहां अंतेश्ति क्रिया या दाख क्रिया के जाएगी, एर्बियन के आइंदा प्रोग्राम में खबर दी जाएगी, तमाम परिवार जान पहिचान वालो हरीक को खबर दी जाती है, सुरिंदर कनहाई वेख उंती स्क्वाता के रिहने वाली जोती प्रेश्यस, समीरा अमाईरा स्प्रंगर्स अचनी जर्यनिवारी कि सोला तारिख पहिली साउगर है, इरल और शरीन अपनी बेटी, मेरकल अपनी बेहन, नाना फिरोस रोजन, नानी वहीदा हुसेनी अपने नातीन, खाला शेरल, सफीरा और रुमाना, खालू असीफ, वीशाल और अज्जै अपने भेने, शायान, रेहान और आहिल अपनी बेहन, परनाना महम्मद हंद्रक हुसेनी, परनानी असलीन खातुन हुसेनी परनातीन को, खुशिया प्यार मुबारक बादी द्वाएख खायर जाहिर कर रहे है, नन्धी सी जान है तू, भोली आवनादान है तू, प्यार से तेरी ये मुस्कान है और तू हम सब की पहिचान है, सुरिंदर कनहाई वेख उन्तीस को अता करेने वाली छोटी प्रेशिस, समीरा, आमाईरा, स्प्रांगर्स, सनी चर्या निवारी की सोला तारिखाच पहली सहुग रहे, औरव और शरीन अपनी बेटी, मेरकल अपनी बेहन को प्यार खोश्या मुबारग बादी जाहिर कर रहे है, फूल जैसी है मुस्कान तेरी, तू बनेगी पहिचान हमारी, सुरिंदर कनहाई वे खोंती स्करिहने वाली छोती प्रशस, समीरा, आमाईरा, स्प्रांगर्स, सनी चर्या निवारी की सोला तारिखाच पहली सौग रहे, नाना फिरोस रोजन, नानी वहीदा हुसेनी अपने नातीन, सहिप उरल्स प्रांगर्स, विबी सहिब अशरीन रोजन अपनी बेटी, मेरकल अपनी बेहन, खाला शर्याव, सफीरा और रोमाना, खालू असीफ, विशाल और अजय अपने भाईने, शायान, रहान और आहिल अपनी बेहन को खुश्या प्यार मुबारत बादी जाहिर कर रहे है, तेरी उमर के फुलवारी में, तेरी उमर के फुलवारी में, खिले हर साल एक नया फूल, और लगेना कभी प्यार के आईने में खम का धूल। और खुश्या बधाईया पेश कर रहे है, एक है अपना सपना सलोना, एक है अपना सपना सलोना, हम है तेरा, तू है हमारा खिलोना। इन्हें लोगभान के नाम से ज़्यादा जमते थे, अपने जीवन में अमतनार थे मिल्योई बहेर के पास, लर्वेग नमर 123 के रहने वाले थे, जनम पाए थे यानिवारी की सोला तारिख 1968 में, मृत्यू हुए देजेंबर के बीसतानिक साल 2020 में, सनी चर यानिवारी की सोला तारिख आज अगर जिन्दा होते, तो अपने तिरपन्वा जनम दिन को मनाते, आज विद्वा कमलावती बक्सी अपना पती, कवीता, संतूशा, इफ्राश और शाकिल अपने पीता, मनोच, सिवदिन और शाम रग्धु अपने सिसूर, राजवीर, योवराच, अंस और संतीशा अपने नाना को याद कर रहे हैं, दुनिया से जाने वाले ना जानी चले जाते हैं कहां, मिलती कभी नहीं उनकी कदमों की कोई भी निशा, Dames en heren, luisteraars, van harte, goedemorgen. Welkom tot deze zaterdagslag aflevering van gisteren, vandaag en morgen, Rachit Bjerkams, Carl A, Jorkal. Dit is de aflevering voor zaterdag, 16 januari 2021. Carl A, Jorkal wordt live uitgezonden vanuit Parabaribook Suriname en is nu te beluisteren via de RBN Radio Frequencies, RP The Hot One 89.7 FM Deze uitzending is ook te beluisteren via ECMI Radio 91.3 FM Kala Jorkal is live te zien via YouTube Daarvoor gaat u naar de YouTube-source in RBN Suriname Online is deze uitzending ook te beluisteren via de website van Dagblad Suriname Daarvoor gaat u naar dbsuriname.com En Rachid Pierkans Kala Jorkal is landelijk te zien in Suriname Via Napaar Broadcasting Network RBN Kanaal 5.1 Mijn naam is Farid Pierkans. Ik presenteer u vandaag samen met Sirena Ezzet. Goedemorgen Rachid Pierkans Kala Jorkal en ik zeg tegen u allemaal assalamu alaikum Laat me bij de aanvang van deze uitzending alle mensen konden leren die een dierbare hebben verloren En ik wil u allemaal veel sterkte toewensen in de voor u zeer moeilijke en droevige dagen Ik wil vandaag ook in het bijzonder alle vrienden, kennissen en familieleden van de heer Piem Reisiger condoleren Piem Reisiger is een bekende, frequente rallyrijder geweest Hij is jammer genoeg te komen overlijden. We condoleren hierbij de nabestaanden De mensen die ziek zijn, wens ik van harte beterschap toe Een spoedig herstel en hopelijk bent u snel weer tussen uw vrienden en uw familieleden En uiteraard moeten we vandaag ook alle mensen feliciteren die er vandaag jarig zijn Maar voor ik dat zelf ga doen wil ik alvast ook de politieke partij de VAP feliciteren Deze politieke partij bestaat er vandaag 72 jaar En is een partij die opgericht is geworden in 1949 En staat vandaag onder leiding van Jan Santokje als voorzitter van deze politieke partij Historisch gezien in een 72-jarig bestand is vandaag aan de dag de VAP uitgegroeid Tot de grootste politieke partij in Suriname En dan moeten we andere mensen feliciteren Serena, wie heb jij vandaag die er allemaal jarig zijn? Vandaag is jarig mevrouw Ilona Dors, German Bernadine en Denise Pengel gefeliciteerd En ik moet vandaag feliciteren Rehana Jainula en Arsenio Baren En de volgende mensen zijn morgen jarig, zondag 17 januari Mag Jane Bistropan haar jaardag voorbereiden voor morgen En ook nog Sunchedeo Gangaran Pandey, ook member van Lions Club Parwani Die mag zijn jaardag zondag 17 januari voorbereiden Sela Soumere, nicht van mij woonachtig in Nederland Jimmy Lachi en Priyanka Bajalala Morgen is jarig, meneer Rodney Fraser, gefeliciteerd alvast En voor maandag 18 januari gaan de volgende mensen hun jaardag voorbereiden in COVID-tijd John Persadi, Ryan Rosenblad, Ranej Reward en Sharishma Ramadine Dwight Seedorf en George Steckel zijn ook jarig op maandag Dit is Kala en Jorkel, vandaag willen we de voetbalvereniging Transvaal ook feliciteren Deze voetbalvereniging bestaat 100 jaar, werd opgericht in 1921 Er is een ploeg die heel veel viroren heeft gemaakt Ik ben zelf een frequente Transvaal aanhanger geweest In die goede tijden van Transvaal, althans om het nadrukkelijk uit te benadrukken In de tijd van Humbert Boerleider, Pietje Frenkler, Jules Lagadou, Wensley Bundel, Roy Vanenburg en Emile Baron Hij was die keeper van Transvaal en die tegenpoort van Emile Baron was Lailes bij Robin Hood En natuurlijk moeten we de bekende spits van Transvaal niet vergeten Hij heet Wienescal Transvaal is een heel populaire club geweest Hij was een gezellige club, hoogwaarschijnlijk is het nog steeds een gezellige club Maar ik praat uit de tijd dat ik Transvaal heb meegemaakt als een heel gezellige club, goede club Het stadion was altijd vol, het stadion was altijd vol als Transvaal ging voetballen Dat waren tijden waar mensen op een ander niveau hun voetbaltalenten gingen tonen Transvaal heeft ook twee keer meegedaan aan de CONCACA Cup Laten we u de olieprijzen doorgeven, internationale olieprijzen Een vat noteert 55 dollar en 10 cent Een van de redenen waarom de olieprijs omhoog gaat is niet omdat de wereldeconomie groeit De wereldeconomie is al lang gestagneerd, onder andere door COVID Maar die olieprijs stijgt omdat een van de werelds grootste olie producerende landen, de Saudi-Arabië Prominent lid van de OPEC, vorige week heeft besloten haar olieproductie terug te brengen En als je die productie terug brengt, dan creëer je een schaarstaan olie En door een kunstmatige schaarstaan olie te creëren, krijg je dat die prijs dan omhoog gaat Dus het is niet dat er meer verbruik is van olie op de wereld Maar het is gewoon niet, er wordt minder olie geproduceerd De goudprijs noteert 1800 dollar 29,90 cent De euro op de dollar is 1,20 met andere woorden Als je 1 euro omzet tegen 1 Amerikaanse dollar, krijg je 1,20 cent In ons eigen land noteren de koersen van de centrale bank 14,01 aankoop, 14,29 voor de verkoop Is de dollar, de euro noteert 16,98 om 17,32 voor de euro Dat is als je het kan vinden Maar als je het niet kan vinden, dan heb je die vogels op straat die fluisteren Mami en papi, mami en papi En je weet, mami en papi, die zijn die jongens die zeggen, kom je bij me wisselen En die noteert 17,25 voor de aankoop, 17,50 voor de verkoop En voor de euro 18,55 om 18,85, dat is voor girale overmaking Maar wil je het contant in je handen hebben, dan moet je een klein beetje meer betalen Niet een klein beetje meer, een beetje veel meer betalen De betaling voor contant 18,25 om 18,55 voor de Amerikaanse dollar De olieprijzen in ons eigen land aan de pomp, die zijn ook gestegen Dus als u gaat tanken, dan moet u wel even uitkijken welke benzine station, althans merk, je wil gaan tanken GoTo noteert weliswaar de laagste olieprijs GoTo noteert voor onledded 11,12, dat is 11 SRD en 12 cent voor een liter En voor een liter diesel noteert GoTo 10 SRD en 88 cent Dus GoTo heeft de laagste olieprijzen Ga je bij ZOL, dan ga je voor 1 liter onledded betalen 11 SRD en 79 cent En dan ga je voor diesel betalen 11 SRD en 25 cent En als u dan kijkt, dan zijn dat heel grote verschillen in opzichte van de prijs van GoTo Dus het hangt van jou af waar je wil gaan tanken Maar wat er ook is in deze, GoTo heeft weliswaar de laagste olieprijzen Maar GoTo heeft relatief minder pompstations landelijk in ons land Dan in vergelijking met ZOL en Royboodoo Want Royboodoo is ook een pomponderneming U ziet die pompstations onder RBE staan, Royboodoo Enterprises Dus landelijk heeft GoTo minder pompstations dan de andere competitors Zoals ZOL en Royboodoo Maar u bepaalt waar u denkt Sommige mensen zijn de mening toegedaan dat ze voor een bepaald merk kiezen Voor een bepaald merk, omdat ze vinden hun voertuig moet merk X hebben Wel, als je kiest voor een duur merk van olie Dan moet je ook dan die prijs gaan betalen Maar de olieprijzen zijn gestegen Regier Pierkans, Kul, Anjor Kul Serena, vertel ons over COVID Ja, nou, COVID vertoont een stijgende trend nog steeds Het aantal besmettingen in totaal tot zover is 7409 Het mensen dat tot nu toe geniezen is geworden van COVID is 6621 En helaas zijn het aantal personen dat overleden is aan COVID is 139 Gemiddeld raken er dagelijks ongeveer 79 personen nu besmet met het COVID-virus En er wordt aangegeven dat dat te herleiden valt Naar de periode rondom de jaarwisseling Belangrijk is om te weten dat de regering besloten heeft Om met het merk Pfizer akkoord te gaan om de vaccinatie te doen Er wordt verwacht dat in de periode februari Pfizer zal worden geleverd aan de regio Er is onderzoek verricht door ADEC Om na te gaan hoe de Suriname precies staat Er tegenover om het vaccin te nemen En blijkbaar is dat onderzoek Zijn er een aantal personen die niet al te positief daar tegenover staan Dus de taak van de regering om ervoor te zorgen Dat er een hele goede informatievoorziening zal komen Over het vaccin, de werking daarvan, eventuele consequenties daarvan Enzovoort Maar dat is informatie die de regering dus zal moeten geven over Pfizer U moet ook weten dat per persoon Twee dosis ingenomen zal moeten worden Van dat vaccin En u weet ook dat men ook al heeft besloten dat mensen die in de voorlinie werkzaam zijn Onze frontliners Die gaan als eerste in aanmerking komen Dat zijn de mensen die in de verzorging werken De mensen, de doktoren En natuurlijk ook de oudere mensen komen als eerste in aanmerking Daarvoor de overheid heeft voorals nog maar 20% besteld Of aanbetaling gedaan En 20% betekent 20% van die gehele samenleving van ons Dus we hebben nog in principe een tekort van 80% Ja, 80% Maar ik ga u straks vertellen hoe men mogelijk aan het verschil kan komen Een studie heeft uitgewezen Dat 76% van mensen die eens een COVID-patiënt zijn geweest En die geniezen zijn geworden Toch nog langdurige symptomen hebben En het blijkt dat de symptomen komen in vermoeidheid Pijn of ongemak Slaapproblemen Angst of depressie Kleinere afstanden lopen Haarverlies Oké, haarverlies Smaakstoornissen Hartkloppingen Gewrichtspijnen En gebrek aan eetlust Dus de mensen En heeft er onderzoek gedaan Dit zijn internationale onderzoekingen Dat mensen die eens COVID hebben gehad Als genezen zijn verklaard Dat die mensen 76% Toch nog heel veel klachten ondervinden Bij de longziekte Meisten van de genen die ernstig ziek Gehospitaliseerd waren Hadden blijvende longproblemen En afwijkingen in de borst Die kunnen duiden op orgaanschade Ook bij de nierfunctie 13% van de patiënten Van wie de nieren in het ziekenhuis normaal functioneerden Ontwikkelden later nierproblemen Bij antilichamen In vervolg bloedtest Bij 94 patiënten Waren antilichaamsniveaus 52,5% Lager dan op hoogtepunt Van de infectie Waardoor de vrees ontstaat Dat de herinfectie door het virus Weer mogelijk is Ik heb veel internationale COVID nieuws voor u Maar we gaan wel intussen de telefoonlijnen Voor u opengooien Zodat u alvast kunt inbellen Op het nummer 532037 Ja maar voordat we internationaal gaan Is het ook belangrijk om te weten De scholen die zijn nog gesloten En het is op dit moment Nog onduidelijk wanneer de scholen Weer open gaan De regering heeft ook beslist dat De maatregelen die er nu zijn Die worden nog gehanteerd Zeker voor de komende week Alleen met het oog Om het aantal besmettingen Te doen verminderen Dit is Kala Jorkel Het is ruim een jaar geleden Dat het COVID-19 virus ontdekt is geworden In de stad Wuhan Dat is een stad in China En er zijn nu na 1 jaar 2 miljoen mensen Daaraan overleden 2 miljoen mensen zijn daaraan overleden En als u zou denken van Hoeveel moet ik me 2 miljoen voorstellen Dan moet u dat nagaan Dat 10 grote vliegtuigen 10 grote vliegtuigen Iedere dag een heel jaar lang Neerstorten En dat is 2 miljoen mensen Maar die 2 miljoen zijn omgekomen Door COVID De eerste miljoen mensen Die zijn komend overleden Zijn in de eerste 8 maanden overleden En die andere 1 miljoen In 4 maanden tijd En dan kan je daarmee zien Dat er relatief veel meer mensen In een korter tijd bestek zijn overleden Dan in het begin van COVID-19 Amerika heeft de hoogste aantallen Gevolgd door Brazilië, India en Mexico Dit is Rachid Pierkans Kalla, George Kalla Goedemorgen, u bent in de uitzending Goedemorgen Ja, ja Ja, zegt u maar Goedemorgen Ja, u kunt praten, hè Ja Ja, ik ben vragen Waarom er eigenlijk Gekozen is voor de Pfizer-vaccin Terwijl daar eigenlijk Zoveel onduidelijkheden over zijn Het gaat om een mRNA Het gaat om een mRNA Vaccin Waarvan eigenlijk Dat nog nooit eerder geprobeerd is Waarom niet een verswakte virus Waarom niet een verswakte virus Oké, dank u wel Ja Nou, ik kan u vertellen dat In Europa een aantal Europese landen zijn Die ook gekozen hebben voor het Pfizer-vaccin Dus Suriname is niet het enige land En van de verschillende merken die er nu zijn Is Pfizer een van de merken Die aan top is met De garantie Trouwens, er is geen enkele garantie Maar in elk geval is er ongeveer een marge van 95% Maar goed, dat zou allemaal nog moeten blijken Wel weten we intussen dat In Noorwegen ongeveer 30.000 mensen gevaccineerd zijn Geworden met het Pfizer-vaccin En dat onlangs Er een aantal mensen Dat moet er zijn Op 30.000 zijn 23 mensen Niet zoveel, maar in elk geval zijn er wel 23 mensen overleden Die al gevaccineerd waren Relatief oudere personen Dus Noorwegen is nu bezig Om een gedetailleerd nader onderzoek Te verrichten Naar de werking van dat vaccin In elk geval zijn er een heleboel Europese landen Die dat vaccin reeds gekocht En besteld hebben En dit moet nu nog worden aangeleverd Suriname is niet het enige land Overigens zal dit ook geleverd moeten worden Aan de regio Maar de overwegingen waarom Waarom voor dit merk gekozen is Zal de regering een nader moeten gaan geven Denk ik ook in verband met de Informatiecampagne die gevoerd Zal moeten worden Vooralsnog is wel vastgesteld dat Pfizer 95% succesvol is Het is nog onduidelijk Voor iedereen in de wereld Ook voor wetenschappers Welk merk vaccin dan ook je gebruikt Welk merk dan ook gebruikt gaat worden Het is niet duidelijk nog Hoe lang zo'n vaccin Effectief is We weten wel 95% Maar we weten de duration nog niet Als mensen ingeënt worden Is het voor je hele leven? Is het voor een jaar? Is het voor negen maanden? Dat moet nog uitgewezen worden Omdat dit nu pas in principe Letterlijk op de burger wordt uitgetest Dus het is nog niet duidelijk Niemand heeft een pasklaar antwoord ervoor Welk merk je dan ook gebruikt? Is het negen maanden? Is het zes maanden? Is het een jaar? Of zeg je oké Het is één keer geweest En je hoeft niet meer voor terug te komen Dus dat gaan we in due time moeten weten Wat we wel weten Is dat het 95% effectief remt Maar voor hoe lang? Ja, dan moeten we kijken Hoe je het langs haalt Om daaruit een data informatie te gaan halen Ja, goedemorgen U bent live in de uitzending Goedemorgen meneer Pirkan Goedemorgen meneer Sirena Morgen Meneer Pirkan Er is ook een ander zorgpunt Wat de medische wereld aangaat Meneer Pirkan Namelijk de moeder sterft En de kinderen sterft In Suriname meneer Pirkan Wij zijn ook Wij nemen ook deel van Waar er veel Kinder en moeder sterft gebeurt meneer Pirkan Ik zou zo'n beetje Een mevrouw die laatst afgestudeerd heeft Mevrouw Kodan In de studio zo'n beetje willen uitnodigen Om te weten wat de oorzaak is Is het aan de medische toestand Zo'n beetje meneer Pirkan Want het is al jaren zo Dat we ook deelgenoot zijn van Wat dat punt betreft meneer Pirkan Ik weet niet of het de voorzorg Of het aan de voorzorg ligt meneer Pirkan Of aan de medische instrument Die we moeten hebben Om die toestand zo'n beetje te beperken meneer Pirkan Oké U hebt toch begrepen wat ik betreft Ja, ik begrijp wat u bedoelt Ik begrijp wat u bedoelt Oké, dank u wel Ik kan er voorlopig geen uitspraak over doen Ik heb geen data informatie bij me En ik kan niet vaststellen hoeveel mensen sterven Zoals de meneer het beweert En wat de oorzaken van zijn Dus ik moet even navraag daarover doen Voor ik u een antwoord daarover kan gaan geven Dit is Kala Jorkal Serena Ja, nou Het is deze week heel erg interessant geweest Waarbij we zien dat de regering verschillende maatregelen probeert te treffen Om die crisis te beheersen We zien onder andere dat er drie nieuwe wetten zijn aangenomen Die gericht zijn dus op de belastingen En dat er belastingen worden doorgevoerd We hebben begrepen nu Die wetten zijn afgekondigd Althans zijn aangenomen in de DNA Dat het gaat dus om 3 1, een solidariteitsheffing van 10% Omzetbelasting is verhoogd met 2% En dat zal allemaal worden doorgevoerd Het gaat erom Bij de ambtenaren En ook bij de particulieren Dat die doorvoering zal plaatsvinden Voor personen die verdienen Ongeveer een bedrag van 150.000 SRD per jaar Volgens de cijfers die er zijn Is dat voor de particulier vier meer dan voor de ambtenaren En wat ik mij daarbij afvraag Is of gekeken is naar voor de mensen die in overheidsdienst zijn Hoeveel lonen die personen allemaal verdienen Want als er verschillende lonen worden opgeteld Dan zou daarvan 10% moeten worden gegeven Ook hebben we gezien Dat er een discussie is geweest Over de parlementsleden Of die die heffing moeten betalen Ik heb die wet nog niet kunnen doornemen Maar de discussie was Of ze dat wel of niet moeten doen Naar mijn mening moeten ze dat doen Maar goed, wanneer ik die wet onder ogen zie Ik ben dat aangegeven Of dat ook geldt voor de DNA-leden Ook is het zo dat voor wat OB betreft OB gaat aan gelden Die verhoging van 2% Vergoeden die worden geïmporteerd De discussie was dan Prijzen zullen dan Hoe ze waarschijnlijk omhoog gaan Omdat dat wordt afgewenteld op de consument Dus, wij zijn benieuwd Hoe de prijsontwikkelingen zullen zijn In verband met de verhoging Althans deze belastingmaatregelen Ook is bekend geworden Dat de regering erop doelt Om in 2023 BTW in te voeren Het is al jarenlang een discussie over een BTW Er is al zoveel onderzoek gedaan Dus ik vind het jammer Dat het nu eigenlijk met een jaar nog verschoven is Maar dat is dus de planning van de regering Wat ik kan bijvoegen Is dat er gemeld is Dat 120 ambtenaren ook die 10% gaan betalen Dat is ook verteld geworden 47% van die 10% op die zogenaamde solidariteitsheffing Dat komt van de particuliere sector Ook is bekend Dat de vice-president, de ministers en de president Ook die 10% gaan betalen Voor wat de parlementariërs aangaat Denk ik dat ze sowieso een heleboel gaan betalen Een van de primaire redenen Is één, ze krijgen een schadeloosstelling Houdt u daarmee even rekening Het bedrag die de parlementariërs krijgen Wordt geen loon genoemd Het wordt schadeloosstelling genoemd Maar vele van de parlementariërs Hoeveel is mij niet bekend Maar wel een heleboel van ze Zijn ook ambtenaar ter beschikking Met andere woorden Ze krijgen ook een uitkering als ambtenaar Maar al dan niet in een functie van een bepaalde klasse Of ze zijn ergens een beleidsadviseur Dus ook daar krijgen ze een vorm van loon Dus als ik daarvan uit ga Ik tel jouw parlementaire schadeloosstelling op Met die ambtelijke loon die je krijgt Dan moeten we nou even kijken of ze wel in die 12.500 gemiddeld per maand vallen In elk geval heeft een parlementariër Een oproep gedaan Aan alle BNA leden Om ook die 10% te betalen Harriët Ramdien heeft gezegd Kom op jongens Laten we allemaal te goed Ja het zo Het kan Naar mijn mening kan het niet Dat het de parlementariërs dat niet betalen Als we kijken naar de verhouding Tussen die ambtenaren en die particuliers Zoals Farid zei zei 120 van de ambtenaren En de particuliere loontrekkers zijn 5.421 Die daaronder zullen vallen Om de solidariteitsheving te betalen Terwijl we weten dat het ambtenarenapparaat zo groot is Dus ik vraag me af hoe de berekening is gedaan Om te komen met die 120 ambtenaren En ik denk echt dat gekeken gaat moeten worden Naar al de dubbele salarissen Die worden geïnmiddels de overheid Goedemorgen U bent in de uitzending Goedemorgen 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 Uh Ik heb Uh Ik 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 wil de wat vragen Ik wil de wat vragen Ja gaat uw gang Want Er zijn Er zijn te veel mensen Vermoord En de rechter Heeft niets gedaan En zeven kleine indianse jongens hebben een opa vermoord En die mensen zijn opgesloten Hoe kan dat dat die mensen Manas Boutens heeft mij dat duizend mensen vermoord En die man loopt niet 80-30 jaar over straat Oké Oké Dankjewel Misschien Casarena daarover aan te horen Ja Ik ben Ik ben niet bekend met het geval Dus ik kan hier Er was een geval waarbij een indiaanse dorpshoofd vermoord is geworden Ik dacht zo'n 2-3 maanden geleden Door een aantal jongens Klopt Ze zijn Voorals nog zover mij bekend Zijn ze aangehouden Maar die zaak is nog niet bij de rechter afgewikkeld Ja Nee kijk De zaak is als Indien en voorstel Want ik ben niet op de hoogte van De stand van zaken van die specifieke case Maar als ze als Dat OM de zaak al in behandeling is genomen Dan moeten we dat afwachten En dan zal dat worden afgewikkeld door de autoriteiten conform Het wetboek van strafrecht en het wetboek van strafvorder Dus ik denk dat wij Het openbaar ministerie Daartoe de ruimte moeten geven Om haar werk te doen Dit is Rachid Pierkanske-Lazerkel Internationale Covid-nieuws We gaan springen van links naar rechts Zodat wij toch over alles een beetje op de hoogte blijven houden In Engeland U weet het is Covid is helemaal uit de hand gelopen in Engeland In Engeland hebben ze de grenzen volledig gesloten Voor alle Zuid-Amerikaanse landen Ook eventueel Portugal En Suriname valt er ook onder Een van de redenen Omdat er een Braziliaanse variant van die virus ontdekt is Dus er zijn nu drie varianten Er is een Zuid-Afrikaanse Er is een Britse variant En er is nu ook een Braziliaanse variant Die Braziliaanse variant is oorspronkelijk ontdekt in Japan Waarbij toen vier Brazilianen op bezoek waren in Japan En men heeft het daar ontdekt en ze kwamen uit het Amazone gebied Dus de mensen uit Zuid-Amerika en onder andere Portugal Die mogen vooralsnog Engeland niet binnen gaan Het is ook intussen bekend dat al die ziekenhuizen vol zijn in London London heeft geen plaats meer voor mensen En de hotels nemen nu patiënten op Omdat de ziekenhuizen gewoon geen plaats hebben Dit is Kalajurkel Goedemorgen, bedankt voor het wachten Ja, goedemorgen Farid Goedemorgen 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 Ik heb een vraag Ten aanzien van het openstellen van het luchtruim Is het luchtruim nog steeds gesloten Omdat wij de zogenaamde quarantaine mensen niet kunnen huisvesten Of niet kunnen monitoren Of is de airport gesloten vanwege de Covid-pandemie? Ja, het is een egenaardige vraag wat ik misschien stel Maar er zijn IATA-protokollen En als je bijvoorbeeld kijkt naar de airport op Aruba Aruba heeft maar even wat te noemen 90 gevallen nog steeds per dag Maar de airport is al vanaf 15 juli vorig jaar al geopend Het zou er geld voor heel wat andere Caribische landen En er zijn toch Covid-protokollen Ik bedoel, die staan allemaal overal op het net En ook bij de diverse airports En als je in een vliegtuig gaat dan moet je al een Covid-test overleggen De meeste vliegtuigmaatschappijen eisen dat Dus ik snap bij God niet waarom eigenlijk ons luchtruim al bijna een jaar lang gesloten is En het dupeert eigenlijk ook de mensen die moeten reizen Behalve de vakantiegangers natuurlijk Dat we daar ook geen cent meer van verdienen En je dupeert eigenlijk het hele verkeer En de andere vraag wat ik heb is ook van Gaat de SLM überhaupt nog vliegen? Want als je naar de SLM belt wordt er niet meer opgenomen En er zijn sporadisch vluchten Niemand weet welke vluchten er zijn Je hoort eens Er is toch een vlucht naar Miami Er zijn mensen uit Miami Er is nergens iets geadverteerd Want officieel is SLM dus eigenlijk Hangt SLM eigenlijk in de lucht Niemand weet of er nog doorgestart wordt Niemand weet of er nog überhaupt gevlogen wordt Dus ik vind gewoon dat wij De hele economie zelf aan het duperen zijn Want er zijn COVID-protocollen voor de luchtvaart Oké bedankt Ik denk dat u begrijpen Ik denk dat ik SLM voor Serena ga laten Oké Serena, mag jij SLM doen De rest luchthavens pakken in luchtruim? Ja, nou kijk De SLM is aan de handen en voeten gebonden Aan de regels die de overheid vaststelt Dus het moment dat de overheid Beslist dat het luchtruim gesloten is Of wanneer het open gaat Dan moet de SLM zich daaraan conformeren Wat natuurlijk vreselijk is Is dat zolang het luchtruim gesloten blijft Dat dat een enorme impact heeft Op de bedrijfsvoering van de SLM En dan wil ik daarbij direct meenemen En via luchthavenbeheer Want luchthavenbeheer is ook afhankelijk Van het vliegverkeer En van de ontwikkelingen daaraan Die binnenkomen in Suriname Dus de gevolgen daarvan Zijn desastreus Maar tegelijkertijd Moet de overheid een beslissing nemen En een belangenafweging maken Want we weten Op enig moment Was er geen COVID in Suriname En als ik me niet vergis Kwamen de eerste gevallen Denk ik binnen van buitenaf En dan moet je daar rekening mee houden En een belangenafweging maken Ga ik redden Die luchtvaartsector Ten koste van die totale samenleving En hoe gaan wij De gevaar die wij lopen Door het openstellen van het luchtruim Afbakken De overheid gaat altijd De veiligheid van de burger voorop stellen In plaats van een maatschappij Altijd En Dat Wordt per land besloten Ik heb je net een voorbeeld gegeven Engeland heeft gewoon Gisteren Of eergisteren Een verbod gebracht Dat niemand van Zuid-Amerika Meer Engeland binnenkomt En Zuid-Amerikanen mogen bij wijze van spreken Wel naar Argentinië of naar Chili gaan Maar het besluit wordt per land genomen En ieder land Ja Het heeft niks te maken met IATA Of geen IATA Maar een overheid gaat altijd Veiligheid van haar burger In haar eigen land voorop stellen Dan Ten opzichte van een bedrijf Die eventueel nog Door moet kunnen gaan of niet Want Laten we bij wijze van spreken Een worst case scenario nemen En niet de best case A worst case Je gooit het open Bij wijze van spreken En we komen allemaal vrolijk Weer naar binnen Huppelen Zoals Voor Covid tijd Zeven vluchten per week Miami Drie, vier vluchten per week U weet We hadden veel vluchten in totaliteit En we krijgen een uitbarsting Van zo heb je me niet Dan gaan we zeggen Ja Maar waarom heeft die overheid We hebben die luchtruim daar nou maar open gegooid Wat we niet kunnen hebben Is dat we geen verwerkingscapaciteit hebben Met andere woorden Als we een gigantische uitbarsting krijgen Krijgen we taferelen Als in Ecuador Waarbij letterlijk mensen op straat werken De doden De doden waren letterlijk In Amerika In Amerika En dat zijn interne domestic flights En domestic flights In Amerika Huppelen ze gewoon verder Maar doordat ze in Amerika Normaal vliegen Dat zijn interne vluchten Miami, New York Dat zijn domestic flights Nou maar dat zie je ook De uitbarsting in Amerika Toch Amerika heeft het hoogste aantal doden Amerika heeft het hoogste aantal besmettingen En overigens Het enkel feit dat er protocolen zijn Is nog geen garantie Dat die uitbarsting niet komt Want het is een enorme taak Voor die overheid Om de controle te doen Kijk in de eerste plaats Zijn wij zelf verantwoordelijk Voor het naleven Van die maatregelen die er zijn Maar zoals we weten Zijn er een heleboel mensen De goede niet te nagesproken Die die maatregelen ook niet in acht nemen En het kan maar één persoon zijn Die net op een verkeerd moment ergens is Waardoor dat kan leiden tot Een uitspatting Met consequenties Niet alleen voor De luchtvaartsector Maar voor Eigenlijk alle sectoren In die gemeenschap Dus Alleen dat die protocolen er zijn Is niet genoeg Je gaat moeten kijken naar handhaving Maar de overheid gaat onmogelijk Alle mensen Die er komen Zodanig kunnen controleren Om die garantie te bieden Dat indien ze besmet binnenkomen Er zijn niet andere Surinamers En uiteraard Zoals die meneer het zeggen En hij heeft wel gelijk daarin Die economie kreeg Harde klappen Onze eigen economie kreeg Harde klappen Eén Omdat onze economie Al geen bloeiende economie was En on top of that Krijg je nog Covid En dat merken we Bij het bedrijfsleven Dat merken we ook Dat veel mensen Werkloos zijn geworden Doordat die bedrijven Eén Minder draaien En of twee Of die bedrijven zijn gesloten En ten derde Er komen geen relatief Nieuwe bedrijven bij Goedemorgen Er zijn studenten die nu naar buitenland gaan voor een test Oké Maar als ze nu een test moeten doen Moeten ze het zelf betalen dan Of is het gratis ofzo Prima ik begrijp uw vraag Oké Dankjewel Iedereen die gaat vliegen Moet een test Moet een PCR test hebben Dat is een verplichting En je moet betalen Dat is 100 Amerikaanse dollars Er is een prijs ervoor Een aanzet heeft er een prijs voor Amerika 100 US En omgerekend kan je dat ook in Surinaams betalen Dus als je een ticket koopt En je denkt je gaat de lucht in Moet je een PCR test hebben En voor die PCR test moet je gaan betalen Klopt Tot slot over COVID Een aantal Europese landen zijn heel erg boos op Pfizer Omdat de levering van de vaccins vertraagd zijn geworden Ze hadden gehoopt dat dat Eigenlijk in de maat waarin dat besteld is Dat dat geleverd zou worden Maar is er nu een enorme vertraging opgetreden Doordat verschepingen Niet optimaal verzonden zijn geworden Naar de Europese landen Verschillende landen Zoals Denemarken Finland Die achten het bijna onacceptabel En Pfizer heeft aangegeven Dat de stagnatie tijdelijk is Dus we zijn benieuwd Hoe de toelevering wereldwijd Zal plaatsvinden Van de vaccins En er is aangegeven Dat ze nu bezig zijn Met een boost Om dus meer vaccins te gaan produceren In ons buurland Brazilië is het ook helemaal uit de hand gelopen In de stad Manaus Hebben ze zelf geen beademingsapparaten meer Ze hebben ook geen zuurstofcilinders meer In de stad Manaus Dat er nu zelf zuurstofcilinders worden gehamsterd Mensen kopen op de zwarte markt zuurstofcilinders Om hun familieleden te helpen Er is geen beademingsapparatuur En er is ook geen zuurstofcilinder meer In de stad Manaus De Brazilië had gehoopt Dat ze 2 miljoen vaccins Konden invliegen Vanuit India En dat is ook vertraagd Een van de redenen Waarom het vertraagd Is omdat India Gaat starten Met haar vaccincampagne India moet 1,3 miljard Mensen vaccineren En dat is geen malligheid En als je wil weten hoeveel mensen Om hoeveel mensen het gaat We hebben 500.000 mensen En we kunnen die toko nog niet behoorlijk draaien Amerika heeft 300 miljoen mensen En dan zeggen we Wow, dat is een groot land met veel mensen India heeft 1,3 Ze gaan met hun campagne staat Dus India Heeft nog niet het besluit genomen Van hey, ga ik nog Brazilië leveren Of moet ik eerst mijn eigen mensen voorzien Dus er is een vertraging daarin opgelopen Want Brazilië had wel 2 miljoen vaccins bij India besteld Ja, nou Ik moet Suriname feliciteren Want we hebben een vierde olie fonds erbij Deze W Total en Apache Die hebben dus de olie en de gats fonds bekend gemaakt En dat is in de Kiss Kissy Ease 1 Put In blot 58 Dat is voor onze keus En zoals ik zei Het is de vierde olie fonds En de eerdere ontdekkingen Die waren bij Maca Central, Sapa Carawes en Quas Quasi Nou, u bent in de uitzending Goedemorgen Goedemorgen Mevrouw Serena Mevrouw Serena Ik werk ook in een kastnoe Maar de kastnoe is nu gesloten Wat is de reden dat ze de kastnoe hebben gesloten Want als een heel simpele ding Als je die bussen ziet met 20 personen naast elkaar Bij de kastnoe hebben we die grote kallen Dat mensen niet naast elkaar zitten Oké, dankjewel Oké, ik denk dat die overheid Ja, het zijn besluiten van die overheid Als je mee nou gaat vragen van Wat moet nou open en wat moet nou dicht Ik denk dat ze exercities hebben gemaakt Van wat open moet gaan Ik begrijp die meneer ook wel Maar als je Ja, het is passend beter Ga je het toelaten of ga je het niet toelaten Ik kan er echt geen antwoord op geven Om te zeggen Ja, het moet open of het moet dicht Het is moeilijk om daarover een uitspraak te doen Maar bijna alle bedrijven willen open gaan Want we moeten de economie op gang kunnen brengen Ja, we zien wel dat die winkels weer open zijn Alle poos open zijn Maar ze hebben allemaal hun Covid-protocollen neemt zich in acht Om klanten toe te laten En misschien moeten die casino-houders Met een plan gaan Ik weet niet of ze een plan hebben Ik denk van wel Want het zijn grote operaties draaien ze hier zo Om de overheid te kunnen overtuigen Oké, we willen wel open maar onder deze voorwaarden En dit zijn onze spelregels Ik kan daarover jammer goed nog geen uitspraak over doen Waarover ik wel even op de rug wil komen Is ten aanzien van die oliefondsen Waarover Serena het eerder heeft gehad Je moet nog geen feest gaan vieren Je moet nog niet gaan denken Zoals Missy Kaba hier gezegd We worden de next Dubai We worden voorlopig de next Dubai niet Voordat de eerste barrel De eerste vat Uit de grond komt Is het mogelijk pas in 2025 en 2027 Dus dan moet u nagaan Als u denkt over vijf jaar Dan moet u nagaan Eén Hoeveel mensen worden in vijf jaar geboren Want per jaar hebben we een gemiddelde geboortecijfer Maar hoeveel mensen gaan ook niet sterven Tussen nu en vijf jaar Hoeveel mensen gaan hoogwaarschijnlijk Die eerste barrel ook niet zien Dus we moeten niet al te vroeg juichen Een feit is dat het wel ontdekt is Een feit is Dus de vraagstelling is nu Hoe overbruggen wij Als land Tussen nu en vijf Zonder olie Of zonder de nieuwe fondsen Laten we dat goed zeggen Zonder de nieuwe fondsen Suriname gaat 60% Uit de inkomsten krijgen Als men over gaat Om de eerste barrel Te gaan produceren Eerst de vat te gaan produceren Wat houden die 60% in Na aftrek van alle kosten Suriname moet eerst ook gaan betalen Voor de voorkosten De onderzoekskosten Daarvoor hebben die maatschappijen Miljoenen ingezet Dus je komt niet Plotselijk op het fietsje En je wil niet meedoen In die kosten Dus je gaat eerst Die kosten ook moeten betalen En die kosten gaan afgetrokken worden Vandaar dat duidelijk wordt gezegd Is 60% van de inkomsten Na aftrek van de kosten Oké Maar feit is We hebben gevonden Dat is wel positief Ja En de vraag is natuurlijk ook Wij zouden eigenlijk Op lang termijn moeten gaan plannen En hoe ga je dan Vervolgens om Met de inkomsten die je werft Na ongeveer 5 jaar Want we hebben gezien Het enkel feit Dat die natuurlijke hulpbronner is Het enkel feit Dat er olie is Is nog geen enkele garantie Dat het met ons goed gaat Het alom bekende voorbeeld Is Venezuela Waarbij we zien Ze hebben de grootste oliereservaten In de wereld En Sepinare Verschrikkelijk daar Veel erger dan wij nu hier Dus de problemen Die ze daar hebben In Venezuela Zit is te vergelijken Met dat wij hier hebben Ondanks alle olie Die zij daar hebben Dus We zijn blij Dat die olie gevonden is Maar tegelijkertijd Gaan we Er goed moeten managen Goed moeten plannen Hoe gaan we ermee om En ook Het bedrijfsleven Daarvoor moeten klaarmaken In deze periode Van 5 jaar Waarmee we ook rekening moeten houden Is dat Die oliemaatschappijen Als totaal Apathe Gaan bepalen Wanneer ze met Die daadwerkelijke productie Gaan starten Suriname bepaalt dat niet Dat zijn die oliemaatschappijen Dus wij kunnen niet Tegen die mensen zeggen Hey begin 2023 Nou Hey We begin pompa olie Nee Zij gaan dat bepalen Omdat zij die investeren Wij hebben die investering Niet gedaan Zij hebben die investering gedaan Maar we hebben wel een goede deal Laat me dat u wel zeggen We hebben wel een goede overeenkomst gesloten En als je zegt Ja waarom noemen we het goed Dan moeten we het vergelijken met iets Als je het vergelijkt Met wat Guyana heeft gesloten Guyana heeft een zeer nadelige overeenkomst gesloten Dus ten opzichte van Guyana mogen we heel blij zijn Dat we toch nog een goede agreement hebben Goedemorgen U bent in de uitzending Ja Ben Goedemorgen Meneer Farid Goedemorgen Suriname Goedemorgen Ja Morgen Ik Ik ben helemaal eens Met het uitleg van de heer Farid Met de bezoekking Dat COVID gebeurde We zien dat Suriname We zien dat Suriname We zien dat Suriname Weet beseffen Wat de slavingskant is Van de inzichter En dat heel weinig middelen hebben Wanneer we straks opgesloten Zitten met patiënten Die niet behandeld kunnen worden Dus de aanpak en de bekendmakking Zou ik willen adviseren aan de Suriname samenleving Om zich daar dan te houden Anders wordt het een ram Ja Oké En de tweede van die olifons Zou ik willen Olifons Zou ik willen zeggen Olifons Heel mooi Heel goed Heel mooi Heel goed Maar U heeft zelf Desgrunde gehoord Die zeggen Wat zal de toekomst Van de olie Na 2035 Wezen En wanneer we al nu Vier putten hebben Zou het niet goed zijn Dat We alvast Over die één Die ene put Toch wel Zouden kunnen dealen Met die mannen Die toch wel Een contract met Suriname hebben Omdat het nu toch wel Zo is dat we Sociaal-economisch Een beetje in de dompet zijn gelegd Door de vorige regering NDP En de put is erg diep Wanneer we horen Naar de heer Acaibert Dus Ik weet niet De inhoud Van zo'n contract Maar er moet een mogelijkheid zijn Waarin we praten over Een goede deel Van Suriname Dan denk ik Dat er een maat over zal zijn We moeten niet te lang wachten Met onze Productie Want de wereld In de hand Mag ik even inbreken Wat u bedoelt En begin met dat geld te geven En neem die olie later Dat is je vraag Dat is het toch? Nee Laten we dealen Want kijk Dat moet een uitgangspunt Nee Je wil dealen Nee Je wil dealen Maar waarover wil je dealen? Natuurlijk Over die ene put Zou niet slecht zijn Als vast Om te dealen Met de Mensen Wie je toch wel Geld Moet betalen Die mensen die Boringen hebben Vergeven Dus Maar Er een maat is Daar in die contract Om Dan moeten we daar Maar gebruik maken Vind ik Maar welke maat? Wat wilt u in die maat? Want dat begrijp ik niet Wat u heeft gezegd U heeft gezegd Dat die eerste Olie Wat 25 Enzovoort Oh Jaja En dat Zij gaan bepalen Ja, C bepalen, ja. Correct. En die C is voor mij toch wel een beetje, kunnen we daarover niet... Oh, daarover, daarover. Oké, dan ga ik u straks antwoorden. Ja, ja, ja. Dat is enig. Dan ga ik u straks antwoorden. Oké, laat me u een simpel antwoord geven. Wat niet van jou is, bepaal jij niet. Simpel als dat. Die olie, dat grondgebied is van ons. De investering is van die maatschappijen. Die maatschappijen hebben een timeline. Ze hebben hun eigen timeline. En het kan ook, laten we bij wijze van spreken zeggen... Die olieprijskelder naar 22 en 18 dollar. Dan gaan ze automatisch hun productie uitstellen. Ze gaan hun productie uitstellen, want je gaat geen olie uit de grond halen die je niet kan sleten. Dus dan ga je je productie uitstellen. Dus die tempo bepalen zij. En als je zegt, er is een mogelijkheid van jongens, kunnen jullie het een jaar eerder? Dan werkt in die olieindustrie niet zo. Het werkt jammer genoeg niet zo. Dus zij gaan die tempo bepalen. Het kan ook zijn dat die mannen zeggen van... Ja, ik kom een jaar eerder, of een half jaar eerder. Maar ze gaan ook naar de wereldmarktprijs kijken. Ze maken ook exercities van hoe gaat die olieprijs over vijf jaar eruit zien. Hoe ziet die olieprijs over acht jaar eruit. Die exercities maken die mensen ook. Dus in feite wat u wil, en uw vraag is van... Kunnen we ze niet even vragen, jongens, kunnen we die productie sneller beginnen? Want dat is in feite zo. Ik denk dat zij die timeline, eigen timeline, hebben. Het is ook niet eens bekend. Nog niet. Die cijfers zijn er ook nog niet formeel. Hoeveel miljoen barrels er precies erin zit. Men weet wel ongeveer. Maar die cijfers zijn nog niet bekend. Hoeveel vaten er in een bepaalde put zit. Want bij de wezen hebben we ook gas gevonden. We houden dat ook vast. We praten alleen maar over olie. Maar er is ook veel gas gevonden. De vraag is ook, wat doen we met die gas? Want wij huppelen alleen maar om die olie heen. Maar er is evenveel gas gevonden. En wat gaan wij met die gas doen? Zijn die maatschappijen geïnteresseerd ook iets met gas te gaan doen? Zo niet. Willen wij iets ermee gaan doen? Wat kunnen we ermee doen? Kunnen we gas transporteren over land? Want ja, wat gaat dat kosten? Want dat is geen malligheid. Het is geen één buis. Breng je gas over land? Heb ik die industrie wel om die gas te verkopen? Want je moet het verkopen. Dus er zijn allemaal mogelijkheden. Maar het gaat even nog net niet zo gemakkelijk in die olieindustrie als velen even denken. Een ander probleem dat we hebben. Een ander probleem. Die oliemaatschappijen. En we zeggen dat het bedrijfsleven moet zich klaarmaken. Er is hoogwaarschijnlijk, er zijn heel weinig bedrijven in Suriname, misschien één, nog net, die gereed zijn om de diensten te voorzien. Want die olieindustrie diensten, dat zijn heel andersoortige diensten. Wat men noemt local content. En wij kunnen dat niet voorzien tot nu toe. Alles wat deze maatschappijen aanschaffen en betrekken aan manpower, aan know-how, eventueel aan close-by materials, komt uit Trinidad. Omdat waarom? Trinidad heeft al jaren een oliesector. Trinidad is dicht jaren op ons vooruit. En hetzelfde gebeurt nu ook in Guyana. Guyanese profiteren in hun local industrie bijna niet. Wat we noemen local aankopen, local aanhuur. Alles dat gebeurt in Guyana komt vanuit Trinidad. Vele mensen zelf die op die boordplatformen werken, op die boordplatformen van Guyana, die wonen op Trinidad. Maar ze komen zes weken werken, vliegen en gaan weer op Trinidad blijven. Dus wij moeten die hele sector ook local in kaart brengen. En dat is compleet nieuw voor ons. Is compleet nieuw voor ons. Alles wat deze maatschappijen nu betrekken, alles komt van het buitenland. Omdat wij gewoon één, die know-how ervoor vooralsnog niet hebben. Goedemorgen, u bent in de uitzending. Bent u er nog? Dag Farid, hoe gaat het met u? Goed, goed. Ja, ik ben er. En mevrouw Serena, ook voor u een goede morgen. Goedemorgen. Farid, 2019 is dat hele COVID-gebeuren gestart ergens in Wuhan, in China. China was het land met de meeste besmettingen. Ja, je moet me niet vragen hoeveel die bedragen zijn geweest. Dan hebben we gezien dus dat het zich is gaan expanderen naar Europa, Zuid-Amerika, complete pandemie geworden. Wat blijkt vandaag aan de dag? Een heleboel mensen zijn, ja, bang om dat vaccin in te nemen of te krijgen. Anderen zeggen, is Pfizer goed? Anderen zeggen, is dat van India goed? Uit de artikelen blijkt dat dat van India toch wel misschien veel beter zal gaan zijn. Maar wat we vandaag aan de dag nog niet horen, heeft China ook een vaccin ontwikkeld. Wat we wel weten, is dat China van de eerste plaats op die wereldranglijst, gedaald is naar de 82e of de 83e plek, met betrekking tot het aantal besmettingen. En dat zegt verschrikkelijk veel. Dat geeft aan dat het gedrag van alle andere landen in de wereld verschrikkelijk is. En dan zitten we er vandaag mee, moeten we op Pfizer gaan nemen. Ja, het blijkt dat hier en daar Pfizer misschien niet genoeg werkt. Ja, anderen zeggen 95 procent. Maar ik wil toch je mening of uw mening daar jullie twee hebben over wat doet China eigenlijk. Want er is ook laatst een bericht verschenen, dat een delegatie van de WHO, van deskundigen, wil gaan naar Wuhan. Maar de toestemming nog niet heeft gehad om het land te bezoeken, om te kijken waar die oorsprong is geweest. Om misschien toch een ander vaccin te gaan ontwikkelen. Waarbij we zeggen, Engelse variant is er niet meer, Braziliaanse variant is er niet meer. En alle andere varianten zijn er dan ook niet meer. Ik wil je mening daarover hebben. Prima. Oké, dankjewel. Kijk wat ze hebben gedaan in China. China is een communistisch land, hè. Ze hebben cross over kunnen vinden tussen het communisme en het kapitalisme. Tijdens de periode van Deng Xiaoping hebben ze dat gevonden. Maar China is nog steeds een communistisch land. Ze hebben gewoon die stad Wuhan dichtgespijkerd. Radicaal dichtgespijkerd. Dat hebben ze gedaan. Hier in Suriname, vanwege die democratie, praten we nog. Mogen we het doen? Kunnen we het doen? Kunnen we een discussie hebben? En dan krijg je links en rechts. En tegen die tijd gaan mensen ziek worden en mensen gaan dood. China is een communistisch land. Ze hebben de hele stad dichtgespijkerd. En doordat ze die, wat ik bedoelde, ze hebben de hele stad gesloten. En daardoor hebben ze in Wuhan die virus kunnen containen. Gewoon dichtgemaakt. Dat is gebeurd. Wat in de westerse landen gebeurt, zogenaamde democratische landen, zoals Niederland, Amerika, Suriname. We willen debatten hebben. We willen seminars hebben. Ja, want als we die overheid morgenochtend zeggen, ja, we sluiten alles. Dan heeft die overheid een probleem. Omdat we dan gaan zeggen, waar is die democratie, waar is die vrijheid, wat jij mag beslissen en wat wij mogen beslissen. China heeft gewoon de boel dichtgespijkerd. China heeft ook een vaccin. Die hebben ze uitgegeven. Aantal landen hebben van China besteld. Ik weet toevallig dat Marokko van de Chinese vaccin heeft besteld. Maar nu zijn er weer speculaties. Ja, de vraag is nou, wat moet je geloven en wat je niet moet geloven. Maar je kijkt wel naar de wetenschappers die het zeggen. Want je gaat niet rennen achter iemand omdat hij iets heeft gezegd. Je moet even kijken naar die persoon, track record. Men heeft vorige week nog gezegd dat die vaccin van China niet zo effectief is. Maar nou weet je nog niet, is het een concurrentieslag dat men mensen inhuurt van, hey zeg het is niet effectief, die ander zegt niet effectief. Want ieder farmaceutische fabrikant wil nu zijn product slijten. Die mensen maken wriet. Milliarden is ongelooflijk wat ze verdienen. Dus ze kunnen ook mensen inhuren om minder goed te praten over een bepaald merk. Zodat een ander merk omhoog kan gaan. Is het downsizing van het product. Dat kan je ook krijgen, want die farmaceutische maatschappijen, die willen allemaal die business hebben. Zo wil Pfizer ook zeggen van, hey, laat de hele wereld bij mij kopen. Dat koop je niet bij India, dat koop je niet bij China. Maar dan moet je ergens het product kunnen promoten. Je moet mensen erover kunnen laten praten. En je kan die mensen ook inhuren, want dat gebeurt in deze commerciële business ook. Dat je een wetenschapper krijgt, die plotseling komt zeggen van, weet je, India is leuk, maar het is minder goed. Dan krijg je een shock effect in de wereld. Wat krijg je dan? Iedereen gaat naar het andere merk rennen. Dus even passen meten. Belangrijk is wel dat niemand weet hoe lang zo'n vaccin werkt. Dus als ik er morgen zou innemen, dan weet ik niet van, is het zes maanden? Is het negen maanden? Is het geen enkel van deze vaccin? Is er nog een track record voor hoe lang het gaat werken of effectief is? Heel interessant is er wat er gebeurt nu in Nederlandse politiek. Kabinet Rutte 3 is gevallen. Het kabinet bestaande uit de VVD, CCC, CDA, D66 en ChristenUnie zal nu demissionair zijn. Premier Rutte die heeft zijn ontslag al ingediend bij de koning. En wat er is er gebeurd? Er was een hele affaire betreffende een fraude toestand over toelagen die moesten worden toebedeeld aan ouders. In verband met de COVID-situatie. En het is zodanig rommelig eraan toegegaan dat mensen eigenlijk onterecht zijn aangemerkt als verdachten. En dat hiervoor een hele tumult gezorgd. Ongeveer 26.000 mensen zijn daardoor benadeeld geworden. Wanneer het plaatst zijn opzichten van die totale samenleving van Nederland bestaan uit ongeveer 16 miljoen mensen. Dat is het eigenlijk niet zoveel. Maar het is een hele situatie geweest in het land. Interessant is wat er nu gaat gebeuren. Want dit vindt plaats nu ongeveer twee maanden voor de verkiezingen. Meneer Rutte die blijft wel als lijsttrekker van zijn partij. Dus het wordt heel erg spannend om te zien welke consequenties dat zal hebben voor de verkiezingen die voor de deur staan. Verschillende politieke insteken die er zijn over dit besluit dat nu genomen is. Maar de resultaten van de verkiezingen zullen later duidelijk laten merken hoe het volk hiermee omgaat. Intussen is wel bekend dat president Santokki toch nog naar Nederland gaat. Want voor de val van de regering was al besloten dat hij midden februari een officieel bezoek zou brengen aan Nederland voor werkafspraken met premier Rutte. Daarna hebben we gehoord die regering is gevallen. Dat is intussen bekend. Minister Albert Randin heeft intussen gezegd dat het bezoek van president Santokki normaal doorgaat. En dat de gesprekken normaal gevoerd zullen worden. En dat is een heel goede zaak. Een van de redenen waarom als president Santokki nu niet gaat of de Nederlandse regering zegt van hey u bent vooralsnog niet welkom omdat we een demissionaire regering zijn. Dat betekent dat voordat je die verkiezing hebt is twee maanden. Voordat je een nieuwe regering in Nederland is weer een maand bijtikken. Voordat je een beleid hebt en alles weer. Dat betekent dat het bezoek dan zes maanden verder ligt. Zo moet je die in die timeline zien. Dus het is wel belangrijk dat die gaat. Omdat hij dan ook veel afspraken kan maken over institutionele versterking. We hebben hulp nodig. We hebben niet alleen geld nodig. We hebben ook kenniscapaciteit nodig. Op alle ministeries zijn het verschrikkelijk zwak. Verschrikkelijk zwak. Dus wat heb je nodig? Je hebt mensen nodig die ons komen scholen. Mensen die ons komen trainen. Ze gaan natuurlijk ook praten over drugs. Ze gaan hoogwaarschijnlijk ook praten over het milieu. Maar belangrijk is hoogwaarschijnlijk. Belangrijk is hoogwaarschijnlijk. Dat onze president de Nederlandse regering zal vragen voor covid ondersteuning. Voor covid ondersteuning. Want u moet weten wel. De Surinandse regering heeft tot nu toe. Nederland heeft ons sinds het aantreden van deze regering onder covid ondersteuning gegeven. Al dan niet rechts is via de regering. De Nederlandse regering. Of al dan niet via NGO's hebben we covid steun gehad. Maar wat we nu nodig hebben. Dat we 80% voor deze samenleving nog geen geld hebben voor die vaccin. De huidige regering heeft een down payment gedaan voor 20%. Ik zei heel eerder dat betekent er moet nog voor 80% mensen aangeschaft worden. En daar zou eventueel het beroep kunnen worden gedaan aan de Nederlandse regering. Om binnen hun bestellingen. Want Nederland heeft gigantisch veel besteld. Voor hun eigen burgers. Ze zijn overigens ook al begonnen met het vaccineren. En ze hebben ook voor Pfizer gekozen. Je zou in die gesprekken op basis van humanitaire hulp kunnen vragen. Hé, kijk een klein beetje ook naar ons nog. Is dat toch voor elkaar? We zijn toch moederland, ex-moederland. Je kent dat verhaal toch? Het sentimenteel verhaal tussen Suriname en Nederland. Het verwachtbaar is dat Nederland mogelijk ons ook die steun kan geven. In het voorzien van de vaccin. Want we moeten nog voor 80% van die burgers hebben. Het is dus wel belangrijk dat hij gaat. Zoals van het feit dat hij misschien die diaspora mensen daar gaat huppelen. Want daar gaat hij een bara krijgen, een roti, een lit, een tillu en een jalebi. Maar dat is die diaspora. Die diaspora vooral is een heel pakketje apart. Maar belangrijk is het Nederlands kabinet spreken. Rutte spreken. Werkaarspraken maken. En dan terugkomen naar Suriname. Maar de persoon die pech heeft in dit verhaal, iemand heeft pech, is ambassadeur Kargi. Ambassadeur Kargi is ingesteld als de ambassadeur van Suriname in Niederland. Maar hij heeft zijn geloofsbrieven nog niet aangeboden. En zolang je geloofsbrieven niet aanbiedt, betekent je bent formeel in het land nog niet in de status van ambassadeur. En hij gaat zijn geloofsbrieven bij de koning moeten aanbieden. En doordat deze regering nu demissionair is, gaat Kargi moeten wachten tot die nieuwe regering er is. Want dan gaat die nieuwe regering je zeggen, oké jongens, nu gaan we die procedure inzetten. En dan mag je even langs gaan bij de koning om je brief aan te bieden. Wat hij wel kan doen in Nederland, hij kan wel opereren als diplomaat. Want hij heeft dan wel nog een diplomatieke status daar zo. En hij kan die ambassade draaien niet op het niveau van te zijn een ambassadeur van Suriname, geaccrediteerd in Niederland. Maar hij kan wel opereren als chef de post. Chef de post is dan de hoogste persoon op de ambassade. Dat kan hij wel doen. Maar nog niet in de functie van ambassadeur van Suriname in Niederland. Omdat hij zijn geloofsbrieven nog moet gaan aanbieden. Dit is Kaladjer Kal. Maar straks weer terug met meer. ZOE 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 Namaskar en Adap Sanitur. Januari kee sohla tarik. Peeshaab keeliee saad dienkei khabre. मिनिस्टर अमर रमाधिन फॉलक्स खुसंधेट का मिनिस्टर जो ही ये पिछले एटवार को एक कोफिद पर्श कॉन्फरेंसी पर जन्ता को परिचाई करवाई है नया दिरेक्टर से मिनिस्टेरी फन फॉलक्स खुसंधेट का ये नया दिरेक्टर जो क्लियो पात्रा यसरुन के जगे पर आई है क्लियो पात्रा यसरुन चे महना पहली जो है अपना इस्टीफा ले चुके थे अपना वो पद्विक छोड़ दिये थे इसके जगे पर नया दिरेक्टर अप मिनिस्टेरी फन फॉलक्स खुसंधेट पर थ इसके बारे में हम आपको यह बता दे कि यह डाक्टर है। और इससे पहले मेडी सेंडिंग और आएम गौल्ड रोसबल गौल्ड माइं के पास वहाँ पर नवकरी किये है। वो ये फैसला किये है अपना मदद देने को, अपना साथ देने को और ये है मिनिस्टेरी फान उंदर वैस के पास, मिनिस्टेरी फान फॉलक्स खुसंतेट के पास कहें, मिनिस्टेरी फान फॉलक्स खुसंतेट पर वो अपना मदद देने वाले है। अपना ये पहला पेश कॉनफरेंसी पर जन्ता से उन्होंने बात किये है, नया दिरक्टिर बात किये है, और कहा है कि उन्हें काफी चिंता है, जो दिन पे दिन ये COVID-19 बसमेटिंगन फ्लता जाता है, और इसके लिए वो जन्ता को बुकार किये है, सभी मात रेखलन पर, COVID-19 के मात रेखलन जो है, इस पर खौर करने के लिए, और ज्यादा तोर पर उन लोगों से बात किया गया है, कि आप एक खत्र मत हुए, जैसे आप लोगों से बताया गया है, तो ये सोशल दिस्टंसिंग जो है, आप इस पर खौर कीजिए, क्योंकि ये जो फीरस है, COVID-19 फीरस हाफ्ता के लिए बढ़ाया गया था, और हम आपको ये बतादी कि विरसे ये बढ़ाया गया है, एक हाफ्ते से, ये मात रेखलन जो है, एक और हाफ्ते के लिए लिए वर्लें किया गया है, COVID-19 तेलर इस वगंद दिस्टंसिंग पर है, एक सौन तालीस लोगों का ती हाँ, कोWithट-19 virus है, सुरन Nahumद दो के में हो जो है, मिनस्थरि मनस्थरिय वन लिए पर कुच नजा धिर्टवादन है है, कुमिलाकर चार नया धिर्टवादन है और मारी लिए 스ज जो मिनस्थर है, मíनस्थरि वन लिए गंधंशपज और गया है, कुल मिला कर मिनस्टेरी पर इस्वग पाँ तर्टरात नहीं, यहें तर्टरात कुल्टूर को लेकर, जहांबर रोसलीन अदान तर्टर है. नाताशा बननन ये अब तर्टर अंदर्वेस नहीं है, वो अब अद्मिनिस्टर इन तर्टर इन तर्टर है. यूरो, दिपो, तरुनो ये वर्नेमन तर्टर अलगमीन फर्मंट अंदर्वेस का है, और साथ में भी ग्रास या अरम्स केरग चुहे, ये तर्टर बरूपस अंदर्वेस का है, और तोरती हुफर ये नया वर्नेमन अंदर्टर है, तख्मीस दिंस्टन का. मिनिस्टर मारी लेफंस भी ये बताई है, स्कूल के बिसे में, कि स्कूल शुरुवाद नहीं हुआ है, मिनिस्टर ने कहा था कि बाचीत करने के बाद देखा जाएगा, स्कूल का दर्वासा कब खोला जाएगा, क्योंकि ज्यादा बस्मेतिंगन जो था इस साल के मिनिस्टर, एक्स मिनिस्टर, गिलमर होफदराद के मुकदमा में हम आपको यह बताना चाहते हैं की वकीलों जो है, सभी जो वकील थे होफदराद का, ये सब का माँध हा कि जो दखफार दखिंग है मिनिस्टर गिलमूर्ट हुफदराद पुराना फिनंसियन का मिनिस्टर जो है इनके खिलाफ ये रत किया जाए ये खारीच किया जाए लेकिन ओपनबार मिनिस्टेरी इस पर खौर नहीं किये है मेखे वखिलों का यह मानना था कि जो जिस तरह से इनका राख ख़ार राघएंग हुआ है ये सही नहीं है लेकिन अपनबार मिनिस्टेरी जो है ये सही तरीका नहीं अपनाए है इनके राख ख़ौर नहीं किया गया है यह इन्होदलिका बहंदलिंग यह स्त्राफसात का जो है हुफदरात का जारी होगा और यह है फिब्रवारी के चार तारिक फिर फिब्रवारी को जारी होगा अब तक गिल्म और हुफदरात के तलाश किया जाता है जो अभी तक नहीं मिला है पुलिस इसके तलाश कर रहे है हुवद्झराद के वासु इन् rubber की वासे, उसदीन charger का मां का सुनाई हो जब नथ ल elections है हुद्झराद के विफसे का मां के तो यस्टार के व जफ रत्त वेर्च विखितम Armstrong तो ने की लेकि उते है हो भी ज है हो बन armp differences it науч आप लिखतेंग। फ़िफदे सिटिंग रहेगा पाँवी मत वायमुक अदमा होगा। और यहे फेबरिवारी के चार तारीकों। रात कामर में होफवान युस्टिची के दरफ से बैठक लेते हैं रेखतर मरी मतंदफ जो प्रेजिदेंट हैं और लेदें हैं मौरीन दयाला और दनियल करमत अली। सुरिनाम देस में एक साल के बाद लगभग एक साल के बाद फिर से FET DOLLARS आई हैं यू KASH YOUS DOLLARS आईए फर इन अदस्टात न याने अमेरिका से और ये लगभग एक साल के बाद ऐसा हो रहा हैं यह मेनिस्टर आर्मान अचाइबर सींग फिनांसियन का मेनिस्टर हमें बातचीत करने के बाद सरकार सुरिणाम देश का बातचीत किये हैं, अपना इंतनेशनाल पर्टनर्श और बंकन के साथ बातचीत किये हैं, सुरिणाम देश के एकनोमी से समस्या जो हालात हैं, आर्थिक स्थीती जो हैं, यह देखकर बातचीत करने के बाद अब लोग रासी ह फिर से ये खाल्द ट्रांसपॉर्ट जारी करने के लीए और ये बहुत जरूरी है सुरिणाम्देश के सरकार घूर्स बेहिर संफ प्लणत बस Và बनाइए जो बेहुत ज़लूरी है इसके लीए ये युवैस दॉलर ये बैह सभी में है dotte couple spent जाने लिए और इस पर रजिक को ज ज्यादा ना हो और ऊचा ना हो यह खल्द ट्रांसपोर्ट का जो कदम उठाया गया है यह पहला ही और इसके बाद भी लोग उमीद करती है कि और खल्द ट्रांसपोर्ट दन रहेगा और पैसा युवेस दॉलर्श शुरी नामदेस में आएगा और इसके साथ भी कुछ जो है यह स्टाबिली सेर हो सकता है और नीचे लाया जा सकता है यह मिनेस्टर अच्छाइबर सींग ने कहा है सरकार का ये कई ऐसे मातरीखल अनमे से एक मातरीखल ये है और ये है सुरे नाम देश के जो एकोनोमी है इसको फिर से सही करने के वास्ते ठीक करने के वास्ते फलीटा मरक पर भी लोकशांती लाना चाहती है ये कदम उठाने से मिनेस्टर अच्छाइवर सिंग ये बताई है कि आप ये मत समझे जनता को ये जान लेना चाहिए कि ये जो पैसा आई है युवैस दॉलर्स जो सुरे नाम देश में आई है इसका मतलब ये नहीं है कि एक हिदम आप जाएंगे बंक पर और जितना युवैस दॉलर्स आप लेना चाहते है बंक से ये आपको मिल जाएगा ये धीरे धीरे होगा ऐसा आप मत सोचे कि आप बंक पर जाएंगे और चितना पैसा अपना रेकनिंग से आप लेना चाहते है वो आपको दिया जाएगा यह जो अपनाम लिमित है कि इस पर रुकावट डाला गया है कि कितना पैसा आप निकाल सकते हैं अपने रेक्रिंग पर इसके बारे में बंकन से बाचित हो रहा है और धीरे धीरे इसमें भी हल लाया जाएगा सरकार इसलिए कुछ समय का मांग किये हैं ताकि यह जो समय का मांग किया गया है भरोषा जीतने के लिए ताकि फईसा फिर से देस में जो है इसका कारबार ठीक तोर पाओ सके और हर एक इस मामले से खुश रहे हर एक के लिए फायदा इसमे रहे ये रेख्जाक, चुहे, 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 जूहे, चुहे, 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 चुहे ये जो मुकत्मा है ये फिर से जच के सामने फिर पेश हुआ है मुकत्मा जो था पिछले दिनों में और यहाँ पर फैसला लिया गया है कि ये सब जो है ये कैट में रहेंगे इन लोगों का वकील जो इन लोगों के रिहाई का मांग किया था लेकिन इस पर जज ने घौर नहीं किये है। जज इंकार किये इन लोगों के रिहा करने के वास्ते। त्रिक और अंगनू ये दोनों पिछले साल फिबरेवारी से फोर आरेस्ट में हैं, इन लोगों का वकील एरविन कनहाई के गुजारीस जो था इन लोगों को रिहा करने के लिए इस पे घौर नहीं किया गया है, क्योंकि रेखतर माइतरी कुल्दीव सींग सेहमत नहीं थे, इन लोगों के वकील एरविन कनहाई के बातों से ये सेहमत नहीं थे, अभी बहुत से ऐसे इतरास हैं, रखतर ने कहा हैं, और जो सामने रखा गया हैं, तो इस पर घौर करना हैं, अभी इसमें कुछ वक्त लगेगा, वकील जो है मरविन दुबवा और राउल लोबू जो आलिबक्स हाऊसिल का वकील है, ये सब भी मांग किये थे कि आलिबक्स हाऊसिल जो है इनको भी रिहा किया जाए, लेकिन इस पर भी घौर नहीं हुआ है, कुछ खुटवखर क्लारिंग जो है, कुछ लोगों के बयान से ये भी पता चला है, कि उन दिनों का जो प्रेसिदे को जब ये बाते बताया गया है, तो फंत्रिक ने कहा है कि ये सब बाते बिलकुल सच नहीं है, फंत्रिक ने बताई है कि किरपलानी इन से गुजारिस किये थे, इनको फालुता देने के वास्ते, और ये चाहते थे, किरपलानी ये चाहता था कि फंत्रिक इनके दफ्तर में जाए वहाँ पर इस बारे में बात्चित करने के लिए लेकिन इस पर वो गोर नहीं किये है फंत्रिक कहते हैं कि जो बाते केरपलानी ने कहा है ये बिलकुल सच नहीं है और केरपलानी कहते है कि फंत्रिक के बाते सच नहीं है किरपलानी के कहने पर ये पता चला है कि ये एकस गौफनर जो बताते हैं कि इनसे वो मांग किये थे कि इनको पैसा दिया जाए और फलूता दिया जाए और जो कॉंटरक्तन दस्तखत हुआ है किरपलानी कहते है कि इसके लिए वो रजामंदी नहीं दिये है और वो कहते हैं कि जो बात इफंतरिक ने कहा है, ये सच नहीं है और कुछ इसके बारे में आगे वो नहीं करना का चाहते है. विजेकर बलानी सेंट्राल बंक बन सुरिनाम की दिरेक्सी के साथ मिलकर यह आन्हिफ तक किये है यह मुकदमा चालू किया है फंट्रिक के खिलाफ यह जो मुकदमा है यह फिबरवारी के नौ तारिक फंट्रिक के खिलाफ फिबरवारी के नौ तारिक यह जारी होगा क्रोमो सूतो जो एक्स दिरेक्टर सुरिणाम से पोस्पार बंक का रेख्टर ने ये फैसला किये है कि इनको भी अभी तक कैट में रखा जाएगा क्रोमो सूतो अपने बयान में ये कहा है कि उन्हें इजासत मिला था एक्स मिनिस्टर गिल्मोर हुवदराग के जरीए जो भी वो किये है वो एक्स मिनिस्टर गिल्मोर हुवदराग के कहने पर कहे है और ये सरकार का जो ये अबदराग था वो स्रीफ वो ही किये है क्योंकि य कोई कदम नहीं उठाएंगे और इसलिए पाइसा जो सरकार मांग किया था वो पाइसा सरकार को दिये है लेकिन जब अफलो सेंग के बारी आई अब जब पाइसा लोग नहीं चुकाई है तब ये उन्हें पता चला है कि इसमें कुछ गलत है वो कहते है कि वो कोई ऐसे गलत का मामनें जो कुछ वो क्येहें वो मिनिस्टर, एक्स मिनिस्टर, फिन स्थियानीका, शूप्दराद के कहने पर किये है यह जो जो मामला है इसमें जो क्रोमोसूतो है कहते है कि इनका इस्तमाल किया गया है इनका मुकदमा जो है ये 26 तारी जनवरी 26 विंदख यानिवारी को जारी होगा आलिवक्स होसिल का जो मुकदमा है ये आलिवक्स होसिल का जो राच लीदरेन का वकिल है लोगों का मानना है कि जिस बिनापर होसिल का गिरफतारी हुआ है वो सहमत इससे बात से नहीं है इसलिए लोग इनके रिहाई का मांग किये है लेकिन जच ने इस पर गोर नहीं किये है इनका वकिल ये बात भी सामने रखे है जच के कि फरार होने का या भागने का कोई गुंजाइश नहीं है इसलिए वकरिहा किया जाए लेकिन इस पर घौर नहीं किया गया है आलीबक्स होसिल का इस पर इल्जाम है कि इनका भी हाथ है अनेक ट्रांसाक्सिस में जो हुआ है फंत्रिक के समय पर और ये भी इन पर इल्जाम है कि ये बांक वेद और अंती-कॉरुप्सी वेद का उलंगन किया है होसिल के सामने खुटलख फरकलारिंग कुछ गवाहियों का बयान रखा गया है कि 17 माकान वो खरीदे है और इसका हाथ इसमें है जो फिनाशेल ट्रांसाक्सिस होगा है ये माकानों का लेकिन होसिल कहते है कि इनके इसमें कोई हाथ नहीं है ये सरिफ जानकारी जो है जो उनको कहने के लिए कहा गया था उन्होंने किये है और एक्स गोवनर जो है ये सभी जानकारी इस मुकदमा के लिए नहीं दिये है ये मुकदमा भी जनवरी के 26 तारिक 67 विन तख यानिवारी को जारी होगा अफसोस के बाद हम आपको बताना चाहते है कि एक बार फिर याता यात में एक चोता बच्चा जो राइनो पिनास ग्यारा साल का इसका दिहानत हुआ है बीत हुए मंगर को यहादसा हुआ है क्रॉइसिंग मावा काबो वेख और फरलेंग दर फ्रेडरक्स होब वेख पर यह जो लड़का है एक पर्शोन ओटू जो है जाकर इनसे तकराया है और तकराने के बाद वहां से चला गया है चार और लड़के इनके साथ मौजूद थे या चार लोग कुल मिला कर थे जो मावा काबो वेख से पैदल लोग जा रहे थे और फ्रेडरक्स होब के आसपास में एक गाड़ी वहां पर अचानक आई है रास्ते पर तीन बच्चे जो इसमें है तीन लड़कों जो थे यह कुचल दिया है और वही पर इसका देहांद हो गया है इस बस्तूर जो था गाड़ी का जो हाक रहा था यह आत्मी वहां से चला गया हाथसा के बात लेकिन देना में फरखादरिंग के दौरान मिनेस्टर अमोकसी जो युस्तिची और पलीची का मिनेस्टर जो है मिनेस्टर खाल दिख रखादर रखादर नहीं है जो राइनू पीनास के देहांद हो जाने से फरकेर्श बारोमेटर इस साल के वास्ते पांच पर आकर पहुच गई है मतलब पांच लोगों का देहांद हुआ है या था यार में Total Apache Corporation अप्रप्राश, अनल, amma बड़ा ओली फॉन्स है, इससे पेश्टर मका सेंट्रल, सपाकारा वेस्ट और क्वस्क्वसी में तेल मिला था, यह हम आपको बता दें कि नया जो तेल मिला है, इससे लोग काफी खुश है, सीनियर वाइस प्रेसिदेंट एक्स्वरेशन का जो तोटल के पास, केफन मक लखल यह कहती है, कि यह बाद से वो बहुत खुश है, कि यह तेल जो मिला है, तोटल जो है, यह जनवरी के पहली तारीख, दो हसार एक्स इस साल में, इनका वेरक बलंग जो है, ब्लॉक आखतन फैफ तख में, फैफ तख प्रोसेंट का है, एक और हादसा इस साल हुआ है, यह हा हादसा हुआ है, अफुबा का वेख में, जिसमें गियोफानी तिल बौरख सेफनन त्विंतख यार और इफा निल्दू तिल बौरख त्विंतख यार दोनों के देहांत हुआ है, एडिसन ओसेनी फीरंदर्थ यार, जो इस हादसे में बूरी तरह से घायल हुए थे, अफ हादसा हुआ है, दो गाड़ी, एक तोयोता कोरोला जिसमें तीन लोग मौजूद थे और एक तोयोता क्रॉण जिसमें पांच लोग मौजूद थे, यह पांच लोग जो तोयोता क्रॉण का थे, यह सब को होस्पितल में लोग दाखिल किये थे, और इलाज के बाद लोगों को घर भेज़ दिया गया है लेकिन ये तोयोता को रोला का जो तीन लोग थे इसमें से दो लोगों का दिहान बहीं पर हो गया था और एक तीसरा आदमी का दिहान जो है ये जो हुआ है बीत हुबे बीफिको हस्पितल में मिनिस्टर केनद आमोक्सी जो है ये सिची और पॉलीजिका ये कहते है कि नच्छनाल असंबले में याने पंचगर में ये कहे है कि फरकेर्श क्रिमिनाली तैट पर खास घौर किया जाएगा क्योंकि इस साल के वास्ते छे लोगों का दिहान हो चुके है यातायात में फरकेर में और इसमें तीन लोगों का दिहान आफोबा का विखबर हुआ है इस साल में अभी दो हफ़ते गुजरे और दो हफ़ते के बीच छे लोगों का दिहान यातायात में हो चुका है इसलिए मिनिस्टर ने कहा है कि फरकेर्ष क्रिमिनाली तैट पर अब खास गोर किया जाएगा और करी नज़र दाया दाला जाएगा और मात रेखलन आएगा. वैसे आपको शाय तभी पता होगा कि पिछले साल देजमर के अंद में साथ लोगों का देहान भी आफ़ोबा का वेख़ पर हुआ था तो मिनिस्टर ने कहा है कि कुछ खास मात रेखलन आएगा ये फरकेर्ष क्रिमिनाली तैट कम करने के वास्ते. प्रेजिदेंट चांदरी का परसाथ सांतो की इनको दावत एक निमंतरन मिला है प्रमीर मरक रुत के जरिये फिबरवारी के दोसरे हफ़ते में होलें जाने के वास्ते एक वेरक बसुक पर. ये जो वेरक बसुक है पेश्टर कहा गया है कुछ एकदीन पहले कि जारी नहीं होगा क्योंकि ये प्रेजिदेंट के पर्मीर मरक रुत का सरकार ये अपना इस्तीफा का मांग किये है. कोनिंग विलम अलेकसंदर के पास अपना इस्तीफा का मांग किये है हॉलेंड के बारे में हम बात करते है लेकिन मिनिस्टर रमदीन जो बहुत लंग ससागन का मिनिस्टर है ये कहते है कि ये वेरक बसुप प्रेसिदेंट संतोखी का ये जारी होगा इसका तैयारिया जोर तोर से चल रहा है और मिनिस्टर रमदीन ये जानकारी दिये है कि प्रमीर रुट जो है ये अभी मार्थ मेहना तक अपना पद्वी पर रहेगा और नए आफरकी सिंग जो है ये 17 तारीक मार्थ को होलेंड में होगा लेकिन इससे वेश्टर ये मार्थ से पहले जो है प्रेजिदेंट सांतोखी होलेंड जाएगा वेरक बसुक पर और वहाँ पर कुछ बातचीत वो करने पारे है कैसे दोनों देशों का जो संबन्ध है और गहरा और मस्बूत बनाया जा सकता है जिससे दोनों देशों का भी फायदा हो सकता है प्रेजिदेंट सांतोखी ना स्रीफ मारक गरोतर से बात करेगा लेकिन वहाँ नेदलांग होलेंड में बद्रैफ स्लेफ के लोगों के साथ और दियास्पोरा के लोगों के साथ भी बातचीत करने वाली है कल सुक के राद में पंचकर में तीन बलास्तिंग वेतन द्री बलास्तिंग वेतन जो है पास होगा है यह हम आपको बता दे कि फिबरवारी के पहली तारिक से जो लोग एक साथ पचास हजार हंड़त फ़ेफट दौसंद स्र्ट से ज्यादा सलाना पर्यार कमाते है इन लोगों को 10,3% सोलिदारी ताइट हैफिंग भरना परेगा यह सोलिदारी ताइट हैफिंग उन लोगों के लिए रहेगा जो सलाना एक साल में 150,000 से ज्यादा पैसा कमाते है यह जो अमसेट बलास्तिंग है, इंपॉर्ट खुदरिन पर यह भी फिबरवारी के पहली तारिक से 2% से और उचा होगा यह सोलिदारी ताइट हैफिंग जो है, स्टिफ यह साल के लिए 2021 के लिए रहेगा वेतल लोन बलास्तिंग और इंकॉंस्टन बलास्तिंग जो है, यह 31 एन अंदर तक स्टैमन के साथ नपास हुए है इसके लिए कोवालिट्सी और वेप फ्रक्सी भी अपना वोट दिये है और वेतल लोन बलास्तिंग जो है, इसके लिए एन डी पी और वेप वोट नहीं किये है एन डी पी के दस तेख स्टैमन था, इसके खिलाफ वोट किये है और वेप जो है स्टैमिंग से पहले साल छोड़ कर चले गए है प्रेज़ेंट संतोखी जो है अंत में ये कहा है कि वो बहुत खुश है कि ये तमाम वेतन बलास्तिंग वेतन जो है ये पास होए है इसका खुद क्योरिंग हुआ है, लोग इसके लिए रासी होवे है पंचगर में और इसका मतलब यह होगा कि सरकार के लिए और पैसा अंदर आएगा जो बहुत जरूरी है खास सवर पर कर्जा भरने के वास्ते, यह मात्रे इखलन बहुत जरूरी है लेने के वास्ते, यह सुरिणाम देश में सुधार लाने के वास्ते, सुरिणाम देश के आर्थिक स्थीत तो है इसको और बेहतर करने के वास्ते ये प्रेजिदेंट संटोकी ने कहा है। ये आखरी खबर है आज साथ दिन में। शुक्रिया, नमस्कार और खुदावीस।